तो आप सभी साथियों को बहुत बहुत नमस्कार। आज के इस लाइव सेशन में आपका स्वागत है, अभिनंदन है। आशा करता हूँ कि आप सभी शानदार होंगे, ज़बरदस्त होंगे, बेहतरीन तरीके से अपने आने वाले promotion exam की एकजुटता के साथ, लगनशीलता के साथ और अपने सामर्थ्य शक्ति के साथ जुट गए होंगे उस promotion के एग्जाम की तैयारी के लिए। वाह, बहुत सारे साथी जुड़ चुके हैं। देखिए, अब तो लगातार ऐसे ही पढ़ना है, है ना। फौजी प्रदीप जी बोल रहे हैं शानदार हैं, जबरदस्त है, ये हुई ना बात। आशीष जी भी नमस्कार कर रहे हैं, शंकर शंकर भगत जी नमस्कार कर रहे हैं। वाह, बहुत सारे साथी नमस्कार कर रहे हैं, एक दूसरे को नमस्कार स्वीकार करिए। और हमारे एक साथी कह रहे हैं समंदर में नहा के नमकीन हो गए हो। वाह, बहुत बढ़िया। हम्म, तो अभी जैसा कि आप सभी जानते होंगे समंदर में नहा के आए हैं, अंडमान निकोबार गए थे, तो दो तीन आयरलैंड घूम के आए हैं, तो समंदर में नहा के नमकीन हो गए। कुछ साथी बोलते हैं सर आपका सेशन नहीं आ रहा था इसलिए हम पिछले हफ्ते गमगीन हो गए। वाह, बहुत बढ़िया। और अभी जब आपका सेशन देख के हम सभी साथी बेहतरीन हो गए, वाह, ये भी बात है बहुत। और खास करके business figure Baroda UP bank का 31 मार्च 2023 का देख के और इस तरीके से हमारा हौसला जो है और भी जबरदस्त हसीन हो गए। समंदर में रहा नहा के आप तो और भी नमकीन हो गई, क्या बात। हम्म, तो हाँ, जीवन अद्भुत है, जीवन को जीना बहुत जरूरी है। और उसी जीवन में आप देखिए, एक ही जीवन नहीं है, एक ही जीवन नहीं है, सात तरह के जीवन, सातों जन्म बोलते हैं ना, सातों जन्म मैं तुझे पढ़ाता रहूँगा यार। तो आप बोले ना कि सात जन्म होता है, एक होता है पर्सनल लाइफ, एक एक जीवन होता है, दूसरा होता है फैमिली लाइफ, दूसरा जीवन होता है, तीसरा होता है आपका सामाजिक जीवन होता है, पारिवारिक जीवन होता है, शैक्षणिक जीवन होता है, राजनीतिक जीवन होता है, फिर आपके जो है व्यवसायिक जीवन होता है, फिर आपका आध्यात्मिक जीवन होता है। तो ये तमाम तरह के जीवन को आपको निभाना है और उसको जीना है, तभी जाके आप परिपक्व हो पाते हैं। और फौजी प्रदीप जी की तरह गर्मी में भी ठंडक की फुहार आ जाती है। तो कहने का तात्पर्य ये है, आपको रोल प्ले करना है, आप कहाँ पर क्या हो वो रोल प्ले करना बहुत जरूरी है। तो आप सभी साथियों का हौसला बढ़ाने के लिए एक बार मैं आ गया हूँ। वैसे तो ये सारे बिजनेस फिगर आपको पता होंगे, फिर भी मैं बातों ही बातों में आपका हौसला बढ़ाऊँगा और कुछ चीजें टिप्स के माध्यम से देते भी रहूँगा। वैसे मैं आता हूँ आप लोगों से बात करने के लिए, आप लोगों का हौसला बढ़ाने के लिए, क्योंकि सक्सेस पाने के लिए किसी चीज़ को अचीव करने के लिए आपको एक हौसला बहुत ज़रूरी होता है, उत्साह बहुत ज़रूरी होता है, एक दिशा बहुत ज़रूरी होती है, एक मार्गदर्शन बहुत ज़रूरी होता है। शुभम सिंगल जी, विपिन जी, सब लोग समय पर उपस्थित हैं, तो आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग ये स्पेशल सेशन करेंगे बड़ौदा UP bank के बिजनेस फिगर पर। तो मैं आप लोगों को एक टिप्स दे रहा हूँ कि अभी आईबीपीएस में देखा जा रहा है कि जो बैंक का मैनेजमेंट है, बैंक का मैनेजमेंट अपने स्टाफ सदस्यों से क्या अपेक्षा करती है, वो अपेक्षा का जो चीज है Examination पॉइंट ऑफ व्यू से क्या स्किल चाहते हैं, क्या एचआर एक्सीलेंस चाहते हैं, प्रमोशन में क्या उनको योग्यता चाहिए या क्या जानकारी चाहिए, ये सारी जानकारी जो है वो आईबीपीएस के साथ साझा करते हैं। तो जब मैनेजमेंट की अपेक्षा रहती है तो वो क्या करते हैं, इंटरनल सर्कुलर आईबीपीएस को दे देते हैं। अगर वो इंटरनल सर्कुलर आईबीपीएस को दे दिए तो उन्हीं से सवाल आईबीपीएस के जो वहाँ पर डेलीगेट्स होते हैं, जो कमेटी होती है, वो डिसाइड करती है। और जनरल Banking, रिकॉल Question और मॉडिफिकेशन जो बैंक में है, अपडेट जो बैंक में हो तो रहेगा, लेकिन इंटरनल सर्कुलर के लिए अलग अलग बैंक के लिए अलग अलग तजुर्बा है। जैसे कि अभी उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक का हुआ, उसमें सिक्सटी परसेंट इंटरनल आ गया, फोर्टी परसेंट जनरल आ गया। कुछ बैंकों का ऐसा हुआ, अच्छा कुछ साथी बोल रहे हैं मेरी आवाज़ नहीं पहुंच रही है, कोई साथी जरा चैट बॉक्स में लिख दीजिए। हाँ, जो डाउट है आखिरी में मैं आपसे चर्चा करूंगा, डाउट पूछ लीजिएगा। आवाज़ ओके है बोल रहे हैं, कुछ साथी बोल रहे हैं आवाज़ नहीं पहुंच रही है, कोई बात नहीं। तो आ, कट कट कर आ रहा है, ऐसा कैसे कट गया है? बिल्कुल ओके है, हम्म, आवाज़ क्लियर है, बिल्कुल बोल रहे हैं, ये हुई ना बात, है ना। तो आवाज़ क्लियर है पूरी तरह से। आप लोग माइक्रोफोन ऑफ रखिए, माइक्रोफोन ऑन रखेंगे तो क्या होता है, ये वन वे होता है। दीपक जी माइक्रोफोन ऑफ रख लीजिए, सभी साथी जो है माइक्रोफोन ऑफ रख लीजिए। कुछ समय के लिए मैं आप लोगों को सबको म्यूट कर देता हूँ। तो मैं ये कह रहा था, आखिरी में आपसे मन भर के बात करेंगे, सेशन हो जाए। तो बिजनेस फिगर के लिए मैं आपको कह रहा था कि कई बैंकों का तजुर्बा ऐसा है। हाँ, फौजी प्रदीप जी कह रहे हैं भाई नेट पैक करवा लो, बढ़वा लो, ये सही बात है। Examination तक आप पाँच जीबी पर डे कर लीजिए। क्यों? क्योंकि भाई दो जीबी तो आपका तीन घंटे में खत्म हो जाएगा। जब मैं नहीं रहता हूँ तो आप रास्ते में आना जाना करते हैं तो दो जीबी देख लेते हैं, है ना, क्योंकि हमारे जो videos होते हैं हाई क्वालिटी में रहता है। फिर आप Mobile app करते हैं, फिर रील देखते हैं, फिर और भी चीज़ें देखते हैं, व्हाट्सअप देखते हैं, ये सारे कंज्यूम करते हैं डाटा। तो जब एग्जाम तक है, आप जो है एग्जाम तक आप पाँच जीबी पर डे वाला पैक ले लीजिए, फिर Examination के बाद फिर उसको रिड्यूस कर लीजिएगा, क्योंकि नेट रहेगा तो आप उसको स्टडी कर पाएंगे। हाँ, तो मैं कह रहा था कि इंटरनल सर्कुलर में तजुर्बा अलग अलग बैंकों का अलग अलग है। जैसे बड़ौदा UP bank के लिए पिछली बार इंटरनल सर्कुलर से ज़्यादा सवाल पूछा गया था।
सिक्सटी फोर्टी का रेशियो था। और उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक से इंटरनल सर्कुलर ज़्यादा पूछा गया था। सर्व हरियाणा ग्रामीण बैंक से एटी परसेंट जनरल बैंकिंग से पूछ लिया, ट्वेंटी परसेंट जो है इंटरनल बैंकिंग से पूछ लिया। तो ये मिला जुला रहता है। और जैसे आर एम जी बी है, वहाँ पर जनरल बैंकिंग से पूछ लिया। प्रथमा बैंक है, थोड़ा fifty sixty fifty fifty percent का पूछ लिया। तो हमें क्या करना है, पूरी तैयारी रखनी है। एक तो आपका बहुत बड़ा बैंक है, तो इस बड़े बैंक में बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं और जिन जिन प्रोडक्ट्स को मैनेजमेंट जो है अभी कैंपेन चल रहा है, जिस पर ध्यान दे रहे हैं, उनको जरूर पढ़ना है। अब हम बात करते हैं इंटरनल सर्कुलर में कौन-कौन सी चीज़ों को अभी मुख्यता से जोर दिया जा रहा है आईबीपीएस के एग्जाम में। तो पहला है बिजनेस फिगर, अपने बैंक को जानना है, वो भी ज़्यादा नहीं, 10 से 12 पैरामीटर को जानना है। तो बिजनेस फिगर एक महत्वपूर्ण हिस्सा हो गया। अब रही बात आती है बिजनेस फिगर किसका याद करें। जहां तक कि अभी आपका Examination 18 जून को होगा, तो 18 जून को एग्जाम होगा तो आपको 31 मार्च 2023 के पूछे जाने की पूरी संभावना है। 22 का नहीं पूछे जाएगा, लेकिन अभी आप देखे होंगे 13 मई को Examination हुआ था आ, सर्व हरियाणा ग्रामीण बैंक का, वहां पर बिजनेस फिगर पूछा गया था 2022 का। लेकिन जब भी 15 दिन का ऐसा कोई गैप होता है सर्कुलर में या किसी भी आपके नए गाइडलाइन में, तो 15 दिन का गैप उनको लेके चलिए, मोरेटोरियम पीरियड है। अगर 15 दिन से ज़्यादा हुआ तो पूछे जाने की संभावनाएं हैं। तो ये चूंकि 15 दिन हो जाएगा, एक महीना हो जाएगा, इसलिए आपको बिजनेस फिगर याद करना है 31 मार्च 2023 का। वैसे 31 मार्च 2022 की भी बिजनेस हम लोग डील कर चुके हैं, तो वो भी आप देख लिए होंगे, लेकिन हमको याद रखना है 23 का ज़्यादा। तो आइए चलिए मैं आपको सफ़र में लिए चलता हूँ Baroda UP bank के बिजनेस फिगर पर। और जब बिजनेस फिगर हम बात करते हैं, ये एक महत्वपूर्ण हिस्सा है इंटरनल सर्कुलर का। आप यकीन मानिए एक क्वेश्चन तो जरूर आएगा बिजनेस फिगर से, और अधिकतम अभी तक 5 क्वेश्चन आया है। एक छत्तीसगढ़ राज्य ग्रामीण बैंक का था, उसमें 5 क्वेश्चन आया था बिजनेस फिगर से। अब सोचिए, तो वो भी रिकॉल क्वेश्चन आपके लॉगिन सेक्शन में पड़ा होगा, आपके पीडीएफ में पड़ा होगा। ये 2021 का होगा या तो 2021 की बात है। तो बिजनेस फिगर, एचआर पॉलिसी, फिर उसके बाद आपका audit policy, credit policy, recovery policy और customer service committee policy, investment policy और आपके जो है service charge policy, expenditure policy, locker policy और उसके बाद आपकी रिटेल लोन स्कीम और रिटेल डिपॉजिट स्कीम। इतनी सारी चीज़ों को अगर देख लेते हैं तो कहीं से भी सवाल पूछे आप लोग कर पाएंगे, बहुत ही अच्छे से कर पाएंगे। जितने साथी जो एग्जाम दे के आते हैं उनका तजुर्बा मैं आ, सुनता हूं और आप लोग भी सुनते होंगे तो आप देखे होंगे बहुत कॉन्फिडेंट रहते हैं। तो चलिए बातों ही बातों में मैंने बहुत सारी चीज़ें बता दी, आप नोट करिए, पंचसूत्र का पालन करिए, सफलता आपको अवश्य मिलेगी। पंचसूत्र का पालन पढ़ना, लिखना, समझना, दोहराना, अभ्यास करना। तो पढ़ना, पढ़िए, लिखिए उसको, नोट्स लिखिए। जैसे अभी ये सेशन पढ़ रहे हैं तो इनमें से चार पांच चीजें इंपॉर्टेंट लगती है, लिख लीजिए। फिर समझना, समझ में नहीं आता तो मेरे से पूछते हैं तो मैं समझा दूंगा, या दो बार देखेंगे तो समझ में आ जाएगा। फिर तीसरा है अभ्यास करना और दोहराना, ये काम करेंगे आप सफलता सुनिश्चित हो जाएगा। चलिए तो हम ये सेशन आगे बढ़ाते हैं। 2022 का पूछेगा, इंटरनल सोर्सेस हैं, इंटरनल सोर्सेस से हमारे खबर आ रही है कि 2022 का पूछा जाएगा। तो चलिए अच्छी बात है, लेकिन 2023 का हम पढ़ना जरूरी है क्योंकि 2022 का तो ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। तो यहाँ पर मैं आपको सबसे पहले लिए चलता हूँ बड़ौदा यूपी बैंक के 31 मार्च पर। ये देखिए, है ना, ये समंदर, तो अभी समंदर देख के आए, तूफान भी देख के आए, अंडमान में तूफान आया था और उसी बीच हम एक आइलैंड में फंसे थे, तो तूफान का सामना करने पाया करके आए हुए हैं। हम्म तो तूफानों से आंख मिलाओ, सैलाबों पे वार करो, इन मल्लाहों का चक्कर छोड़ो, तैर के दरिया पार करो, तैर के दरिया पार करो। तो आप जरूर ये दरिया पार करेंगे सफलता का। क्यों? क्योंकि मैं आपके अंदर हुनर पढ़ने की, लिखने की, समझने की, दोहराने की, अभ्यास करने का हुनर देने के लिए रात को आता हूँ। तो बिजनेस फिगर जो बड़ौदा यूपी बैंक का है, भले ही आपको 31 मार्च का ऑडिटेड आ गया, लेकिन याद रखना पड़ेगा दोनों। चलिए, तो टोटल बिजनेस जो है बड़ौदा का वो है तिरासी हजार चार सौ चौहत्तर दशमलव चार सात करोड़। वाह, ताली नहीं बजाओगे मेरे दोस्त, है ना? फौजी प्रदीप जी, अहो, ये हुई ना बात। आपका टोटल बिजनेस है, टोटल बिजनेस कारोबार। बैंकिंग में दो काम करते हैं हम, डिपॉजिट लेना और एडवांसेस देना। और डिपॉजिट और एडवांसेस को जो काम, मूलभूत काम है banking regulation act under five B of nineteen forty nine B R act, उसमें परिभाषा दी गई है कि हमको लोगों के पास, जिनके पास पैसा है, उनको डिपॉजिट रूप में एक्सेप्ट करना है और उसी पैसा को जरूरतमंद लोगों के बीच में लोन के रूप में विस्तारित करना है। यही कार्यविधि जो होती है बैंक का कोर बिजनेस होता है, टोटल बिजनेस होता है। इसी के लिए मार्च इकतीस मार्च को हम जो है ये balance sheet, audited balance sheet तैयार किया जाता है। तो 31 मार्च 2023 के जो क्लोजिंग की स्थिति है उसमें आपका टोटल बिजनेस है तिरासी हजार चार सौ चौहत्तर दशमलव चार सात करोड़। वाह, कमाल कर दिया आप तो, हैं, पार्टी देनी पड़ेगी बॉस। चलो तो आप दूर से सही एक चीयर्स कर लेते हैं, यहाँ से पार्टी लेते हैं, क्योंकि देखो आपका बिजनेस बहुत बड़ा है, तिरासी हजार करोड़ का बिजनेस आपको याद रखना है, एटी थ्री थाउजेंड करोड़। क्योंकि अभी देखा जा रहा है कई बैंकों में रेंज पूछा जा रहा है कि बड़ौदा यूपी बैंक का बिजनेस, जैसे कि आपके इसमें बैंक में मुझे ऐसा अंदेशा लग रहा है कि एक रेंज पूछा जाएगा, क्योंकि 22 का 23 का दोनों का है तो रेंज पूछा है, टोटल बिजनेस कितना है, तो लिखेगा पचहत्तर हजार से लेकर पचासी हजार करोड़ के बीच में, तो आप टिक लगा देना, आपका सही हो जाएगा।
तो यहाँ पर टोटल बिजनेस है तिरासी हजार चार सौ चौहत्तर दशमलव चार सात करोड़। तो मेरे साथियों आप याद रखिए तिरासी हजार करोड़, तिरासी हजार करोड़ को याद रखिए, हमारा बिजनेस है तिरासी हजार करोड़। माँ बैंक से आ गया हूँ माँ, है ना, ऐसे बोलते हैं ना, वो एक तो ऐड आता है, है ना। तो आपको घर में बताना है या जो भी आपके हैं कि as a Baroda UP bank का एक जिम्मेदार ऑफिसर या जिम्मेदार एम्प्लॉय, मैं अब बहुत गर्वान्वित महसूस करता हूं कि मेरे बैंक का बिजनेस तिरासी हजार करोड़ को पार कर गया, तिरासी हजार करोड़ को पार कर गया। और हमारा लक्ष्य है अब की बार, हाँ कितने की बाबा बताओ बताओ, अब की बार कितने का बिजनेस करना चाहते हैं आप? आपका लक्ष्य है अब की बार एक लाख पार, है ना। तो याद रखने के लिए कितना बढ़िया है कि तिरासी हजार करोड़ अभी बिजनेस था हमारा मार्च में, अभी हमारे पास साल भर पड़ा है, एक महीना गुजरा है और हम इस बिजनेस को एक लाख जो करोड़ जो है उसको पार कर जाएंगे। क्यों? देखिए कि जो साल भर का ग्रोथ आया है वो ten point seven four percent है, ten point seven four percent का ग्रोथ है। अगर हम इसको नाइन्टी थाउजेंड लें, इसको नाइन्टी थाउजेंड लें और यहाँ पर अगर फिफ्टीन परसेंट का ग्रोथ कर लें तो ये एक लाख के पार हो जाएगा, बहुत आसानी से कर पाएंगे। इसके लिए आपका मैनेजमेंट प्लान करना चालू कर दिया है, क्योंकि उन्होंने एक लक्ष्य बनाया है तेईस चौबीस के लिए एक लाख के पार, अब की बार व्यवसाय एक लाख के पार। तो अगर सवाल भी पूछा जाएगा, अगर यही सर्कुलर आईबीपीएस को गया होगा तो हो सकता है पूछ सकता है कि बैंक के मैनेजमेंट ने तेईस चौबीस के लिए लक्ष्य कितना रखा है, कितना निशाना साधा है, एक लाख के पार व्यवसाय। अभी व्यवसाय कितना है तिरासी हजार और ten point seven four percent का सालाना ग्रोथ है, अच्छा ग्रोथ माना जाएगा। अब आते हैं टोटल डिपॉजिट। तो टोटल डिपॉजिट fifty nine thousand five hundred fifty one point four eight crore, उनसठ हजार पाँच सौ इक्यावन दशमलव अड़तालीस करोड़। तो टोटल डिपॉजिट है, इसको याद रखने के लिए साठ हजार करोड़ याद रख लीजिए। टोटल बिजनेस है आपका तिरासी हजार करोड़, साठ हजार करोड़ डिपॉजिट है तो बचा हुआ हिस्सा तेईस हजार करोड़ क्या होगा, एडवांसेस होगा। ये याद रखने के पर्पज से है, क्योंकि जब promotion exam में वो सवाल आता है तो इतना नजदीक नहीं आता है। जैसे आप मान लीजिए पूछा, जैसे इन तीनों में पॉपुलर सीरीज का सवाल अगर ये तीनों फिगर में देखेंगे तो सबसे ज्यादा पूछा गया टोटल डिपॉजिट। क्या पूछा गया? Total deposit. ये क्यों पूछा जाता है? इसके पीछे का उद्देश्य यही है फौजी जी, अगर कोई व्यक्ति अपनी जमा पूंजी आपके पास रखने का साहस करता है, मतलब उसको भरोसा है ना आपके ऊपर, आपके ऊपर भरोसा है, तभी तो लाके अपना पूरे जीवन भर की कमाई रख देता है, डिपॉजिट में रख देता है, सेविंग में रख देता है, एफडी में रख लेता है। इसीलिए ज्यादा पूछा जाता है टोटल डिपॉजिट। तो अभी तक के सर्वे में देखेंगे promotion exam में तो सबसे ज्यादा पूछा जाता है टोटल डिपॉजिट, और कई बार इसमें ग्रोथ परसेंटेज भी टोटल डिपॉजिट का पूछा जाता है, क्योंकि ग्रोथ परसेंटेज अगर डिपॉजिट का दस परसेंट या दस परसेंट से ऊपर है तो उसको बहुत अच्छा माना जाता है इंडस्ट्री में।
तो आपको याद रखना पड़ेगा टोटल डिपॉजिट। उसके बाद जो ज्यादा पूछा गया उसके बाद दूसरा ये है टोटल बिजनेस पूछा गया, टोटल बिजनेस और टोटल एडवांसेस कम बार पूछा गया। तो अगर परसेंटेज वाइज देखेंगे तो हंड्रेड टाइम्स में से फिफ्टी टाइम्स टोटल डिपॉजिट पूछा जाता है, फोर्टी टाइम्स जो है ये टोटल बिजनेस पूछा जाता है, टेन टाइम्स जो है टोटल एडवांस पूछा जाता है। तो कितना आसान हो गया ना आपका बिजनेस। Baroda UP bank में बिजनेस टोटल होता है तिरासी हजार करोड़ का बिजनेस है, जिसमें साठ हजार करोड़ डिपॉजिट है, तेईस हजार करोड़ एडवांसेस है। याद रखने के लिए परफेक्ट। दस दशमलव सात चार का ग्रोथ है टोटल बिजनेस में, टोटल डिपॉजिट में nine point one one percent का ग्रोथ है और टोटल एडवांसेस में फिफ्टीन पॉइंट जीरो वन का ग्रोथ है। एडवांसेस में ग्रोथ जो आपने किया है इसको बहुत अच्छा माना जाएगा, क्योंकि एडवांसेस आप रूरल एरिया में करते हैं, डिफिकल्ट एरिया में करते हैं और इतना ग्रोथ किए हैं, इसको अच्छा माना जाता है, एप्रिसिएशन माना जाएगा। और डिपॉजिट में ग्रोथ भी ठीक ठाक माना जाएगा, इसको थोड़ा बढ़ाया जा सकता है दस परसेंट से ऊपर अगर होता तो अच्छा होता है। आइए आगे देखते हैं। तो अभी तक इस स्क्रीन में से आपको याद हो जाएगा टोटल बिजनेस तिरासी हजार चार सौ चौहत्तर करोड़, टोटल डिपॉजिट उनसठ हजार पाँच सौ इक्यावन करोड़ और टोटल एडवांसेस तेईस हजार नौ सौ तेईस करोड़। तो अब इसको याद रखने के लिए क्या करेंगे हम, टोटल जो बिजनेस है अपना तिरासी हजार करोड़, टोटल डिपॉजिट है साठ हजार करोड़, टोटल एडवांसेस है तेईस हजार करोड़। ये याद रखने के लिए बढ़िया रहेगा। साठ हजार करोड़ लोगों का जमा है, तेईस हजार करोड़ हमने लोगों को लोन दिया है, दोनों को मिला दिए भैया तिरासी हजार करोड़ हमारा कारोबार है इकतीस मार्च दो हजार तेईस का। और इसको हम दो हजार चौबीस में इकतीस मार्च में एक लाख के पार ले जाएंगे। अब आता है कासा। वाह कमाल करते हैं नहीं, वाह फौजी जी कौन से चक्की का आटा खाते हो भाई। ये देखो कासा परसेंटेज, कमाल कर दिया आपने तो इंडस्ट्री में है। इसके लिए तो स्पेशल पार्टी देना पड़ेगा बनारस में आप लोगों को। CASA percentage of Baroda UP bank as on thirty first March two thousand twenty three. CASA एक ऐसा रेशियो है जो इंडस्ट्री में आपके बैंक के सस्टेनेबल बैंकिंग और आपके बैंक के फ्यूचर ट्रेंडिंग बैंकिंग को पुष्टि करता है। कासा परसेंटेज अगर चालीस परसेंट से ज्यादा होता है, चालीस परसेंट से ज्यादा होता है तो उसको बहुत ही अच्छा माना जाता है। और आप तो कमाल कर दिए जी, कौन से चक्की का आटा खाते हो बताइए। Seventy one point one three percent, मतलब आपकी प्रॉफिटेबिलिटी पे सीधा असर होगा। एक महत्वपूर्ण बात है कासा का, कासा परसेंटेज अच्छा है मतलब आपका प्रॉफिट रेशियो बढ़िया रहेगा क्योंकि इसमें खर्चा कम है और इसी पैसे को आप इन्वेस्ट करेंगे दो तरीके से, एक तो इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं या तो लोन दे सकते हैं, और दोनों में हमको इनकम होगा। वाह वाह, समझ में आया तो लिखिए हो, क्योंकि माइक मैंने बंद करके रखा है सबका। तो अब मैंने कहा कि सबसे बढ़िया क्या है आपका कासा परसेंटेज है seventy one point one three percent. ये क्यों इंडस्ट्री में अच्छा है? क्योंकि कासा अगर अच्छा है तो आपकी ग्राहक सेवा अच्छी है संदीप मिश्रा जी, है ना, ग्राहक सेवा अच्छी है आपकी।
इंडस्ट्री में देखो ये बैलेंस शीट क्या होता है, मैं बोलता हूँ ना एसेट एंड लाइबिलिटी का स्टेटमेंट है जिससे आपका पता चलता है। तो कुछ चीजें आपको ये पता चलती है, अगर कासा परसेंटेज आपका अच्छा है तो हम एज्यूम करेंगे कि आपकी ग्राहक सेवा बहुत अच्छी है। क्यों बताओ, कासा मतलब क्या हुआ, current account, saving account. Current account में कोई खर्चा नहीं, सेविंग अकाउंट में कम खर्चा है, उसी पैसे को हम रखते नहीं अपने पास, उसी पैसे को इन्वेस्ट कर देते हैं, किसान क्रेडिट कार्ड दे देते हैं, किसी को C G T M S C loan दे देते हैं, retail loan, car loan, gold loan, सारी चीजें दे देते हैं, उनमें इनकम होता है। दूसरा महत्वपूर्ण है ग्राहक सेवा बढ़िया है। ग्राहक सेवा बढ़िया है तभी कासा आपके पास है। क्यों बताओ, जो कासा रखते हैं ना ग्राहक, वो बार बार आते हैं आपके पास। क्यों? क्योंकि ये डिमांड डिपॉजिट है। हेलो, पेबल ऑन डिमांड, जब मांगो तब संदीप मिश्रा जी पैसा दीजिए। हैं, कुछ लोग तो ऐसा है कि आपको इतना परिचित हो जाते हैं कि आपके घर पहुँच जाते हैं। ये सोफा में बैठे रहते हैं संदीप मिश्रा ऐसे करके और पहुँच जाते हैं, सर विड्रॉल लेके आए सर। अरे भाई ये घर है भाई, बैंक आना <laughs> है ना। तो रूरल ब्रांचेस में ऐसी होता है, सुबह अपना घर में बैठे हो आप, क्योंकि वहीं रेंट लिए हो, और दो ग्राहक आ जाते हैं, एक दाई भी आ जाती है, तो हेल्प सेल्फ हेल्प ग्रुप की, सर पैसा दे दो ना सर, ज़्यादा पैसा नहीं है सर, पाँच सौ रुपये यहीं दे दीजिए। तो पाँच सौ रुपये बेचारा संदीप अपने जेब से दे देता है, बाद में वो वाउचर पास कराता है वहाँ पर, और मैनेजर साहब को बोलता है सर मैं ले गया हूँ सर, ये देखो मैंने वीडियो क्लिपिंग भी लिया है, उसको देते हुए ग्राहक आया था, ये मेरा एविडेंस है सर, मैंने फोटो खींचा है, ग्राहक आया था, वही ग्राहक है सर, मैंने पाँच सौ रुपये हज़ार रुपये दिया है सर, इसको पास कर दीजिए। तो ये जो है आपका कासा परसेंटेज ये है, ग्राहक सेवा को दिखाता है, आपके जो दूसरा प्रॉफिटेबिलिटी को दिखाता है, तीसरा सस्टेनेबल बैंकिंग को पुष्टि करता है कि आप अच्छा बैंकिंग करने के लिए आपके पास अपॉर्चुनिटी है। कमाल करते हुए इसके लिए तो अलग से सेशन देखना पड़ेगा आप लोग किस तरह से काम करते हैं। सौ रुपया अगर डिपॉजिट है तो इकहत्तर रुपया जो है आप सेविंग में रखवा रहे हो, करंट में रखवा रहे हो, बाकी तीस रुपये डिपॉजिट। कमाल है जी, बढ़िया एकदम। चलिए अब बात है सीडी रेशियो। सीडी रेशियो एक ऐसा रेशियो है जहाँ पर क्रेडिट टू डिपॉजिट रेशियो की तुलना की जाती है। मतलब बैंक के दो मूलभूत काम है। विपिन जी बोल रहे हैं झोला लेकर आते हैं, बाजार करना है, पाँच सौ रुपये दे दो। जरूर मैं एग्री करता हूँ, क्योंकि रूरल ब्रांचेस में मैंने भी काम किया है। एक बार सोफा में सोया तो दो ग्राहक आ गए, सर पैसा चाहिए, तो देना पड़ता है। लेकिन अब आप तो कैशियर हो, आप दे दिए तो पता चला मैनेजर बोला अरे मैं कैसे पास करूँगा, कस्टमर तो है नहीं। तो इसके लिए आजकल आपके पास मोबाइल फोन है, थोड़ा ग्राहक सेवा दिए हो तो रिस्क लेना पड़ेगा, है ना। तो चूँकि बैंक में ये कहा जाता है किसी पर भरोसा नहीं करना है, और बिल्कुल मैं भी कहूँगा किसी पर भरोसा नहीं करना है, ड्यू डिलीजेंस करना है। कल के पाँच सौ रुपये की बात नहीं है, एक फ्रॉड हो गया तो समझ लो पूरा करियर बर्बाद, बैंक का रेपुटेशन बर्बाद, आप इतना रिस्क जो बैंक के लिए आ जाएगा, दिक्कत हो जाएगी। और इसीलिए पॉलिसी में क्या लिखा है, बैंकिंग टाइम्स में ही पैसा देना है बैंक के प्रीमाइसिस में, उसको बोलते हैं पेमेंट इन ड्यू कोर्स। लेकिन अब करना पड़ता है क्योंकि आप सर्विस एक्सेलेंस देते हो। हुँ? आजकल डोर स्टेप बैंकिंग है, तो पवन जी बोलते हैं सर यही तो डोर स्टेप बैंकिंग है, हैं? हम हमारे घर आ जाते हैं, डोर स्टेप बैंकिंग है। <clears throat> चलिए, तो सीडी रेशियो एक ऐसा रेशियो है जहाँ पर हम तुलना करते हैं, बैंक के दो मूलभूत काम है, डिपॉजिट एक्सेप्ट करना और उसको लोन के रूप में देना। तो जो क्रेडिट टू डिपॉजिट रेशियो को इस तरह से देखा जाता है कि आपके पास जो डिपॉजिट आया उसको आपने कैसे डिप्लॉय किया, कहाँ पर लगाया है, क्योंकि बैंकिंग क्या है, जहाज है, तो समंदर के अंदर जाना पड़ेगा, तूफान से लड़ना पड़ेगा। ठीक उसी तरह आपके पास जो कोर बिजनेस है तो सीडी रेशियो जो है ये सिक्सटी परसेंट तक होना चाहिए। जैसे कि नितिन कुमार जी बोल रहे हैं कि हमारा कम है, यस कम है, लेकिन आपका ये सिक्सटी परसेंट अगर है या सिक्सटी परसेंट से ऊपर है और NPA कम है तो अच्छा माना जाएगा, मतलब क्रेडिट क्वालिटी अच्छी होनी चाहिए। लेकिन चालीस है तो कमतर माना जाएगा, सीडी रेशियो आपका कम है। आ, कितने को अच्छा मानते हैं, ये सिक्सटी परसेंट से ऊपर हो, सेवेंटी हो, सिक्सटी फोर्टी का रेशियो जो है अच्छा माना जाता है। तो सीडी रे, लेकिन आपका आप इसको जो है चालीस परसेंट देख लीजिए आप, फिर भी पिछले साल आपने पंद्रह परसेंट का ग्रोथ बनाया। सिक्सटी फोर्टी सिक्सटी से ऊपर ही होना चाहिए। जैसे फौजी जी बोल रहे हैं सत्तर होना चाहिए, बहुत अच्छी बात है, अस्सी होना चाहिए, बहुत अच्छी बात है। लेकिन महाराज अस्सी हो गया और आपने बोरोवर सिलेक्शन गलत कर दिया, तब तो गया ना, पूरा नुकसान हो गया ना। तो इसीलिए सिक्सटी फोर्टी परसेंट हो, लेकिन subject to terms and condition ये है कि जो बोरोवर सिलेक्शन है, जो एसेट क्वालिटी है अच्छा हो, मतलब वो कमाऊ वाले एसेट क्वालिटी हो, उसमें इंटरेस्ट अर्निंग हो, अदरवाइज NPA हो जाएगा तो आप जानते हैं नुकसान कितना होता है। तो सीडी रेशियो जो है forty point one seven percent है। आपको याद रखिए कि आपने जो पैसा आपके पास आया उसको डिप्लॉय नहीं कर पाए लोन के रूप में, लेकिन आपके बैंक ने अच्छा डिप्लॉय किया, उसको इन्वेस्टमेंट किया। इन्वेस्टमेंट मतलब पीएसएलसी में इन्वेस्टमेंट किया, किसी दूसरी जगह इन्वेस्ट करते हैं ना, जैसे आरबीआई में इन्वेस्ट कर देते हैं, किसी कंपनी में इन्वेस्ट कर देते हैं, तो उनसे हमको रिटर्न मिलता है। तो आपका बिजनेस कितना है जरा पवन मिश्रा जी बताइए। आपका बिजनेस है तिरासी हजार करोड़, उसमें डिपॉजिट कितना है साठ हजार करोड़, उसमें एडवांसेस कितना है तेईस हजार करोड़। तो आपका तिरासी हजार चार सौ चौहत्तर करोड़ का जो बिजनेस है, तिरासी हजार करोड़ राउंड फिगर में मान लें, तो तिरासी हजार करोड़ बिजनेस में साठ हजार करोड़ लोगों का है। तो लोगों का तो चाय पिलाना चाहिए, क्योंकि उन लोगों ने भरोसा करके आपको साठ हजार करोड़ दिया है कि ले भाई साठ हजार करोड़ रखो महाराज, मैनेजर साहब पवन मिश्रा जी रखो पैसा और इसमें व्यापार करिए, आप आपको व्यापार करने के लिए पैसा दिया है। हम्म तो साठ हजार करोड़ जो दिया है, जो आपको डिपॉजिट, उस साठ हजार करोड़ में से आपको लोन दिए हो तेईस हजार करोड़, तो तिरासी हजार करोड़ का हो गया। लेकिन आपके बैंक ने उस साठ हजार करोड़ में से तेईस हजार लोन दिया है और लगभग तैंतीस हजार करोड़ जो है वो आपका जो इन्वेस्ट कर दिया है, इन्वेस्टमेंट कर दिया, क्योंकि फिर कुछ हिस्सा जो है आपको net demand and time liability का आ, कितना रखना पड़ता है, अट्ठारह परसेंट वहाँ रखना पड़ता है, फिर साढ़े चार परसेंट सी आर आर के रूप में रखना पड़ता है, और फिर उसके बाद जो है आपका आ, ये आ, बचा हुआ हिस्सा जो है आप इन्वेस्ट करते हैं और ये लोन देते हैं। तो आपने चालीस परसेंट लोन दिया है, तीस हजार करोड़ या इकतीस हजार करोड़ जो आपने इन्वेस्ट भी किया है, उससे अर्निंग हुई है आपको, <clears throat> क्योंकि लोन नहीं दे पाने से हम लोग इन्वेस्ट करते हैं।
चलिए, अब ये सीडी रेशियो का मतलब आपने समझ गए। कोई साथी बोल रहे हैं आपको पवन मिश्रा जी की, उन्हें हाँ आखिरी में बात करेंगे पवन जी, है ना, नाबार्ड के अधिकारी ने आपको इंटरव्यू पूछा था, आप जरूर साझा करिए, थोड़ा सा इसको देख लेते हैं, छोटा सा सेशन है, मैं बात करते करते बता दे रहा हूँ, आखिरी में हम आपसे बातें करेंगे। चलिए तो प्रॉफिट की बात करते हैं। अब देखिए हमारा बड़ौदा यूपी बैंक इकतीस मार्च 2023 को रात दिन आपने सैटरडे संडे छुट्टी के दिन होली दिवाली सब दिन जाके काम किया, मेहनत किया, खून पसीना एक किया, तो आपने तिरासी हजार चार जो है चार सौ चौहत्तर करोड़ का बिजनेस किया, जिसमें से आपका साठ हजार करोड़ डिपॉजिट है, तेईस हजार करोड़ जो है आपका एडवांसेस है, और ये लगन मेहनत करके आपका नेट प्रॉफिट एक सौ सत्रह दशमलव तीन तीन करोड़ है। तो सीधे सीधे पूछा जाता है नेट प्रॉफिट कितना है, नेट प्रॉफिट बैंक का कितना है, ये सवाल पूछा जाता है। और मैक्सिमम बैंकों में ये पूछा जाता है कि आपके बैंक का नेट प्रॉफिट क्या है, क्योंकि सफल परिणाम को ही प्रणाम किया जाता है। आप रात, ये हमारे फौजी प्रदीप जी बोल रहे हैं सर मैं क्या ही बताऊं, रात दिन में मेहनत करता हूँ, लेकिन प्रॉफिट है ही नहीं, लॉस है, तो फिर भाई काहे का मेहनत, आपको क्या मतलब हुआ, है ना। ग्रॉस प्रॉफिट 26 करोड़ जो दिखाया है, उन्होंने पिछले साल के जो कुछ प्रॉफिट प्रोविजन किया था उसको ट्रांसफर कर दिया, इसीलिए ये 117 करोड़ हो गया। पिछले साल का जो प्रॉफिट था 241 करोड़ हुआ। ग्रॉस प्रॉफिट 26.5 करोड़ दिया है, उसमें कंफ्यूज मत होइए, समझने के लिए ये है 25.65 करोड़ का जो ग्रॉस प्रॉफिट दिया है वो पिछले साल कुछ प्रोविजन किया था, पिछले साल कुछ प्रॉफिट रखा था, उसको रिवर्स कर दिया। ये देखो हमारे, है ना, दीपू जी बता दिए, हम्म, तो पिछले साल का जो रखा हुआ था उसको इसमें ऐड कर दिया। ग्रॉस प्रॉफिट तो पच्चीस दशमलव आठ पाँच है, तो जितना बधाई दिया हूँ वापस ले लूँ क्या? नहीं, क्योंकि आपने पहले जो किया था अच्छा काम किया होगा, तभी तो पिछले साल का जो प्रोविजन था वो रिवर्सल हो गया, इसलिए आपका नेट प्रॉफिट बढ़ गया। इसका मतलब ये हो रहा है कि आपका NPA कम होगा, आपका NPA कम होगा, क्योंकि हम जब भी कोई चीज़ करता है उसके लिए प्रोविजन रखते जाते हैं, है ना। तो फिर ये पिछले साल का जो प्रोविजन वगैरह है उसको रिवर्स किया है, इसीलिए एक सौ सत्रह दशमलव तीन तीन करोड़ का प्रॉफिट है। आपको याद रखना है एक सौ सत्रह दशमलव तीन तीन करोड़। तो टोटल बिजनेस तिरासी हजार करोड़, टोटल डिपॉजिट साठ हजार करोड़, टोटल एडवांसेस तेईस हजार करोड़, और कासा परसेंटेज जो है आपका seventy one percent, C D ratio है फोर्टी परसेंट और नेट प्रॉफिट है आपका एक सौ सत्रह दशमलव तीन तीन करोड़। तो ये तो सौ, सौ के पार हो गया है ना, जैसे हम लोग एक सौ सत्तारह करोड़ का नेट प्रॉफिट है, तो आपको पीएलआई भी क्रेडिट हो गया होगा। कोई जरा पीएलआई नहीं मिल रही है इसीलिए, अच्छा ये इसलिए नहीं मिल रही क्योंकि ग्रॉस प्रॉफिट जो है नहीं है। पीएलआई जो होता है ऑपरेटिंग प्रॉफिट के ऊपर होता है, ऑपरेटिंग प्रॉफिट अगर पाँच से ऊपर है तो पाँच परसेंट है ना, और अगर दस से दस तक है तो दस परसेंट, और दस से ऊपर पंद्रह तक है तो फिर पंद्रह दिन का पीएलआई मिलता है। तो चूंकि आपका ऑपरेटिंग प्रॉफिट नहीं है, अब इस बार देखो अब आपका ऑपरेटिंग प्रॉफिट बढ़ेगा तब ये आपको पीएलआई मिलेगा। कोई बात नहीं, आप लोग मेहनत करते रहिए। नेट प्रॉफिट की बात करें तो आप याद रखिए एक सौ सत्रह दशमलव तीन तीन करोड़। अब आते हैं नेटवर्थ। नेटवर्थ वैसे एक ही बार, मतलब साल भर में अगर चालीस पचास एग्जाम होगा तो एक ही बार पूछा जाता है नेटवर्थ ऑफ द बैंक। लेकिन चूंकि हम लोग का एक साल Examination नहीं हुआ था तो हम लोग सारी चीज़ें देख रहे हैं कि नेटवर्थ जो है आपका बिजनेस जो देखेंगे तो उसमें दो साइड होता है बैलेंस शीट का, एक होता है एसेट, एक होता है लाइबिलिटी। तो नेटवर्थ क्या होता है? Capital plus reserve surplus minus intangible assets. तो आप जो नेटवर्थ होता है ये कैपिटल प्लस रिजर्व सरप्लस को जोड़ देते हैं। रिजर्व सरप्लस जो हम फ्यूचर में हमारे लिए काम आएगा उसके लिए रिजर्व सरप्लस रखते हैं। प्रॉफिट का हिस्सा अगर बिजनेस में लगा दिए तो कैपिटल हो जाता है, रिजर्व रख लिए तो रिजर्व सरप्लस में चला जाता है। तो ये है दो हज़ार पाँच सौ इक्यावन दशमलव चार चार करोड़। अगर इसमें हम कैपिटल की बात करेंगे इस इसमें नेटवर्थ में, तो कैपिटल आपका दो सौ सात करोड़ है, आगे स्लाइड में आएगा। दो सौ सात करोड़ कैपिटल है आपका, पूंजी है। और पूंजी किसका है? मालिकों का है। आपके मालिक कौन है? तीन मालिक हैं, सेंट्रल गवर्नमेंट है, स्टेट गवर्नमेंट है और आपका sponsor bank, bank of Baroda sponsor bank. तो उनमें रेशियो होता है। सेंट्रल गवर्नमेंट जो है वो आपका फिफ्टी परसेंट रखता है, स्टेट गवर्नमेंट फिफ्टीन परसेंट रखता है और आपका स्पॉन्सर बैंक क्या करता है, आपका स्पॉन्सर बैंक जो है पैंतीस परसेंट देता है। ये कैपिटल, और कैपिटल है दो सौ सात करोड़। तो याद रखिए कैपिटल, कैपिटल पूछा जाता है, कैपिटल याद रखना है। नेटवर्थ आप याद रख लीजिए, कम पूछे जाने की संभावना है, लेकिन आपकी जानकारी के लिए। और नेटवर्थ क्या होता है? Capital plus reserve surplus minus intangible asset है। तो कैपिटल रिजर्व सरप्लस को जोड़ देंगे तो ये नेटवर्थ आ जाता है। <clears throat> चलिए अब बात करते हैं आपका NPA पोजीशन। ये हुई ना जबरदस्त बात, यहाँ पर आता है बहादुरी का काम। तो non performing asset position of Baroda UP bank as on thirty first March two thousand twenty three. Gross NPA, gross NPA क्या होता है? हमने हंड्रेड करोड़ का लोन दिया, हंड्रेड करोड़ जो है उनमें टर्म्स एंड कंडीशन के हिसाब से रिपेमेंट नहीं आया। जो भी सीसीओडी में जो आईरेक नॉर्म्स है, टर्म लोन में जो आईरेक नॉर्म्स है, प्लस बिल में जो आईरेक नॉर्म्स है, उसके आधार पर वो टर्न अप हो गए। तो जो टोटल आउटस्टैंडिंग होगा वो होगा ग्रॉस NPA. तो आपका टोटल एडवांसेस है देखिए तेईस हजार नौ सौ बाईस करोड़ का, उसमें से अट्ठारह सौ एक करोड़ जो है आपका ग्रॉस NPA है। मतलब ग्रॉस NPA का परसेंटेज seven point five three percent है। इसको अच्छा माना जाएगा क्योंकि ग्रॉस NPA दस परसेंट से नीचे होना चाहिए। ग्रॉस NPA दस परसेंट से नीचे होना चाहिए। अगर दस परसेंट या दस परसेंट से ऊपर हो गया तो उसको खतरा माना जाता है। तो आपने आपका टोटल एडवांसेस है देखिए तेईस हजार नौ सौ बाईस करोड़ और उसमें से ग्रॉस NPA है एक हजार आठ सौ एक करोड़, तो इसको अच्छा माना जाएगा। आपने अच्छा कंट्रोल किया, Recovery अच्छा की है, क्योंकि आप सैटरडे संडे है ना, न सुबह देखता हूँ न शाम चला जाता हूँ Recovery के नाम, है ना, कर देता हूँ मेरा जीवन Recovery के नाम। और आप ग्राहक से एकदम बिल्कुल हाँ, बतिया बतिया के, हाँ बताओ विनोद कितना दोगे, हाँ जी, हाँ, नाम तो बहुत सुना होगा, है ना, क्या किए, तो ऐसे कहानी बना बना के उनसे पैसे लेते हो, रिकवरी करते हैं। तो ये आपकी मेहनत को जो है दिखाता है ये फिगर कि आपका ग्रॉस NPA seven point five three percent है। और नेट NPA क्या होता है, ये जो ग्रॉस NPA है उसमें प्रोविजन घटा देते हैं। तो आप सोचिए 1800 करोड़ में से 931, मतलब 900 करोड़ घटा दिए, तो बराबर देखिए 900 करोड़ हम इतना मेहनत किया, ये हमारे निखिल सोनी हैं, रो रहा है बेचारा, है ना, क्या इमोजी भेजा रोने वाला, क्यों नहीं रोएगा, रात दिन मेहनत करता है, पसीना 900 करोड़ रुपए कमाया, वो 900 करोड़ रुपए जो है कोई दूसरा साथी जो लोन दिया NPA हो गया, उसमें से प्रोविजन चले गए, कितना नुकसान हो गया है ना। इसका मेहनत बोला यार कमाल कर दिए, अगर वो NPA नहीं हुआ रहता तो फिर हमको जो है प्रोविजनिंग नॉर्म्स फॉलो करना पड़ता है आरबीआई के गाइडलाइन के हिसाब से। जब कोई खाता पीए होता है तो उसमें कितना प्रोविजन करते हैं, point two five percent agriculture S M E में, मतलब अगर एक लाख का एक लाख का कोई मुद्रा लोन दिए हैं और अगर पीए है, ब्याज दे रहा है, ईएमआई दे रहा है, तो उसमें ढाई सौ रुपये प्रोविजन करना है। अगर वो NPA हो गया, NPA हो गया तो फिर सब स्टैंडर्ड में गया तो सीधे पंद्रह परसेंट का आ, करते हैं, और अगर उसमें सिक्योरिटी नहीं है तो फिर आपका पच्चीस परसेंट का हो जाएगा। अगर डाउटफुल चला गया तो फिर आपका पच्चीस परसेंट, अगर डाउटफुल वन है चालीस परसेंट, डाउटफुल टू में है हंड्रेड परसेंट हो जाएगा डाउटफुल थ्री में, और लॉस हो गया तो हंड्रेड परसेंट प्रोविजन। अब सोचिए एक खाता अगर मुद्रा लोन का जो एक लाख रुपए है, अभी स्टैंडर्ड है, फौजी प्रदीप जी लगातार बुलेट में जाते हैं और रिकवरी लेके आते हैं, एक लाख का लोन है तो उसमें हमको ढाई सौ रुपये प्रोविजन, ढाई सौ रुपये डूबने का खतरा है, क्योंकि वो एक लाख रुपए हमने कहीं से लिया है, फौजी प्रदीप जी का एफडीआर है, उस एफडीआर का पैसा उन्होंने जमा किया, उस एक लाख को हमने रामलाल को दिया। अब वो वो पीए दे रहा है तो उसमें ढाई सौ रुपये हमारा रिस्क है। लेकिन जैसे ही NPA हो गया तो आप देखे होंगे NPA में ये कोई फौजी प्रदीप जी इंस्पेक्शन करने गए, इंस्पेक्शन करने जाते समय देखे कि उसमें सिक्योरिटी तो दस परसेंट से नीचे है, तो अब जान दो, अब सीधे सीधे लॉस में चला गया, सीधे लॉस में चला गया। तो एक लाख का मान लीजिए वो नब्बे हजार अभी आउटस्टैंडिंग है, तो नब्बे हजार के नब्बे हजार पूरा प्रोविजन करना पड़ेगा। कितना नुकसान है बैंक में, देखो हम लोग हाईली रिस्क, तूफान समंदर में जैसा चलाते हैं ना, वैसी हाईली रिस्क में आप लोग काम करते हैं। किसी व्यक्ति को पैसा दे रहे हैं, अगर वो व्यक्ति नाइन्टी डेज से ज़्यादा ओवरड्यू हो गया, इरेगुलर हो गया, तो सीधे NPA हो जाएगा। NPA हो जाने का मतलब ये है अगर उसके पास सिक्योरिटी नहीं है तो सीधा लॉस एसेट हो जाएगा। और आप लोगों को ये जानकारी के लिए बता दूं कि अगर किसी खाते में सिक्योरिटी टेन परसेंट से जीरो हो जाती है, भले वो खाता स्टैंडर्ड है लेकिन सीधे सीधे लॉस में कैटेगराइज हो जाएगा, वो नाव देखेगा ना ताव, सीधे लॉस में कैटेगराइज हो जाता है। तो ये बात ध्यान रखिए, अगर किसी खाते में स्टैंडर्ड अकाउंट में सिक्योरिटी दस परसेंट से कम हो जाती है तो लॉस में चला जाता है। अगर कोई स्टैंडर्ड अकाउंट उसमें सिक्योरिटी दस परसेंट से ज़्यादा पचास परसेंट से कम होती है तो सीधे सीधे डाउटफुल में चला जाता है। अब डाउटफुल में जाने का मतलब आप लोग देख लो, अपना झोला वोला निकालो, उसमें से पैसा जो कमाए हो उसमें डालो, क्योंकि प्रोविजन करना पड़ेगा। लेकिन आपने जो प्रोविजन किया कितना नौ सौ करोड़ का, तो आपका नेट NPA हो गया फोर पॉइंट जीरो फोर।
नेट NPA 4.04 मतलब आपने जो NPA लिया है उसमें प्रयास तो कर रहे हैं लेकिन उसके डूबने की आशंका है और as per policy IRAC norms हम लोग प्रोविजन करते हैं। तो ग्रॉस NPA आपका 1801 7.53 परसेंट है, नेट NPA 4.04 परसेंट है। नेट NPA अच्छा माना जाता है, 6 परसेंट से ज़्यादा नहीं होना चाहिए नेट NPA, तीन परसेंट से नीचे हो तो बहुत ही अच्छा माना जाता है, आपका अच्छा माना जाएगा नेट NPA देखा जाए तो, क्योंकि तेईस हजार नौ सौ बाईस करोड़ के एडवांसेस में चार परसेंट का नेट NPA अच्छा माना जाएगा। NPA is just like cancer, जितना देर उठने खतरा, इसलिए try to recover during probable NPA. बहुत बढ़िया, प्रोबेबल NPA के समय ले लीजिए। कारण क्या है, अभी जो एक किस्त दे दे सकता है कहीं से अरेंज करके, लेकिन जहाँ तीन किस्त हो गया फिर तो आज आना, कल आना, परसों आना, नरसों आना, बाद में बोलेगा ओटीएस करना। चलिए <clears throat> तो अभी तक हम टोटल बिजनेस तिरासी हज़ार करोड़, टोटल डिपॉजिट साठ हज़ार करोड़, टोटल एडवांसेस तेईस हज़ार करोड़, आपका सीडी रेशियो आपका forty percent, CASA percentage seventy one percent, profit आपका एक सौ सत्तारह करोड़, और आपका जो NPA है वो gross NPA seven point five three percent, net NPA four point zero four percent. अब आते हैं C R A R. C R A R एक ऐसा टर्म है जो Basel committee of banking supervision, BCBS, Basel committee and banking supervision ने जो इंटरनेशनल बैंक के सेटलमेंट देखते हैं, उन्होंने पूरी दुनिया में वो जो है इतना एक स्टैंडर्ड बनाया है कि बैंकों के पास जब ये खतरे में खेल रहे हैं, जब ये बैंकिंग व्यवस्था कर रहे हैं, तो उनके पास कुछ जो है एक मिनिमम कैपिटल होना चाहिए, पूंजी होना चाहिए। वो पूंजी जो होना चाहिए वो एक, एक जनवरी 2023 से वो कितना होना चाहिए, साढ़े ग्यारह परसेंट होना चाहिए। कितना होना चाहिए? साढ़े ग्यारह परसेंट होना चाहिए। और यहाँ जो फिगर है, ये जो हमारे साथी नाइन परसेंट बता रहे हैं, नाइन परसेंट वो है जो आपका सी आर ए आर है, प्लस बेसल क्या बोलता है, two point five zero percent additional buffer maintain करना है एक जनवरी 2023 से, इसलिए साढ़े ग्यारह होना चाहिए। तो आपका थोड़ा कमती है, है ना। अपने कौन है बोल रहे हैं, अपना ठीक है बोल रहे हैं, क्या नाम है इनका, हाँ नितिन कुमार जी बोल रहे हैं आप ये बढ़िया है अपना। अच्छा, वो जो दुकान में शक्कर खरीदने जाते हैं ना, जैसे नाप तोल के देता है ना एक एक दाना, वैसा रखे हुआ आप साढ़े ग्यारह रखना चाहिए, और आपने उसमें भी थोड़ी सी कांटा मार दिया है ना, ये एक्चुअल में ज्यादा होना चाहिए। और ये क्या होता है, इसको मैं सरल तरीके से समझा देता हूँ कि जैसे ये मिसाइल छोड़ा है ना, मिसाइल ये पूरा डूबने का भी खतरा रहता है, तो भाई आपके पास कुछ पूंजी होगा तब तो फिर से ये मिसाइल बनाने के लिए हिम्मत करोगे ना। ठीक उसी तरह से आपने पैसा लॉन्च कर दिया मिसाइल की तरफ, कहाँ जाएगा पता नहीं, वापस आएगा कि नहीं आएगा, है ना। तो जब भी हम asset side, asset side bank में दो हिस्सा होता है, एक लाइबिलिटी साइड होता है, एक एसेट साइड होता है।
लाइबिलिटी साइड मतलब जो पैसा पब्लिक ने हमको दिया है उसको लौटाना है। एसेट साइड मतलब हमने पब्लिक को जो दिया है और उसको लौटाना है कि नहीं लौटाना है हमारे ऊपर निर्भर नहीं करता, वो उसके ऊपर निर्भर करता है। उसके बहुत सारे, वो क्रेडिट फेलियर हो जाएगा, विलफुल डिफॉल्टर हो जाएगा, बिजनेस रद्द हो गया, कुछ प्राकृतिक आपदा आ गया, कुछ कोविड हो गया, तो ये सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं, बहुत सारे एक्स्ट्रा जो सरकमटेंशियल भी रहता है। तो बेसल कहता है या आरबीआई कहता है, जो पालन करता है, वो कहता है कि जब भी आप किसी को पैसा दे रहे हो ना, तो आपके पास कुछ पूंजी होना चाहिए जेब में, कुछ पूंजी है तो आप कुछ रिस्क ले पाओगे। तो उन्होंने क्या किया, हर चीज का रिस्क कैटेगराइज कर दिया। मतलब आप जो भी किसी को पैसा दोगे, हमने उसको रिस्क के पैमाने में नापेंगे। तो एसेट साइड, एसेट साइड का मतलब क्या होता है, आपका पैसा किसी और के पास है, उसको बोलते हैं एसेट। आपका पैसा किसी और के पास है, उसको एसेट बोलते हैं। और वो देगा कि नहीं देगा उसके मन के ऊपर है, उसकी परिस्थिति के ऊपर है, उसकी काबिलियत के ऊपर है, उसकी क्षमता के ऊपर है, उसकी सिक्योरिटी के ऊपर है, और आपकी भी क्षमता के ऊपर है, आप ले पाते हो कि नहीं। <clears throat> तो जब हम किसी दूसरे के पास हमारा पैसा रखे हैं तो आरबीआई कहता है कि उसमें रिस्क है भैया। जैसे कैश इन हैंड है, कैश इन हैंड है ना, ये दीपक वर्मा जी हैं, है ना, हमें लगा नौ होना चाहिए, नहीं नितिन जी ये नौ प्लस टू पॉइंट फाइव होना चाहिए, नौ परसेंट तो आपका सी आर आर है, कैपिटल रखना है, लेकिन टू पॉइंट फाइव परसेंट बोलता है कैपिटल कंजर्वेटिव बफर रखना है। कैपिटल कंजर्वेटिव बफर एक ऐसा डेफिनेशन है, बैंकों को कहा गया है कि 2.5% जो है आप एक्स्ट्रा जमा करके रखिए ताकि कभी खराब स्थिति आया तो उस समय इस्तेमाल किया जाएगा, इसीलिए। तो अब मैं कह रहा हूं कि जैसे आपके पास कैश इन हैंड है, जैसे यहाँ पर कैश इन हैंड कौन से साइड में आता है, एसेट आता है, है ना, एसेट आता है। तो जब एसेट आता है कैश इन हैंड, तो वो अगर आपके पास है तो उसमें कोई रिस्क नहीं है, लेकिन अगर किसी दूसरे बैंक में रखे हो तो रिस्क है ट्वेंटी परसेंट का। अगर आप स्टेट गवर्नमेंट को लोन दिए हो तो कोई रिस्क नहीं है, सेंट्रल गवर्नमेंट को लोन दिए हो तो कोई रिस्क नहीं है, लेकिन अगर स्टेट गवर्नमेंट ने गारंटी लिया है तो ट्वेंटी परसेंट का रिस्क है, सेंट्रल गवर्नमेंट ने गारंटी लिया है तो जीरो परसेंट का रिस्क है। अगर आपने स्टाफ को लोन दिया तो सिक्सटी फाइव परसेंट का रिस्क है। अगर स्टाफ को हाउसिंग लोन दिया, अगर वो घर वगैरह से टेंजिबल सिक्योरिटी से सिक्योर्ड है, इमूवेबल प्रॉपर्टी से, तो ट्वेंटी परसेंट का रिस्क है। आपने अगर किसी को कार लोन दिया तो सेवेंटी फाइव परसेंट का रिस्क है। अगर आपने किसी को पर्सनल लोन दिया, चूंकि क्लीन लोन होता है इसलिए हंड्रेड परसेंट का रिस्क है। तो सोचिए जो भी पैसा आपसे बाहर गया सब में रिस्क रिस्क है। वो रिस्क डिसाइड किया है गवर्नमेंट ने। वो बेसल की क्लास आने, आने वाली है बहुत जल्दी, उसमें से आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो वो रिस्क के लिए पूरा पूरा आपका एसेट साइज ले लीजिए, सब में रिस्क गुणा कर लीजिए, रिस्क गुणा करके आप टोटल लगा लीजिए। और जो टोटल है, मान लीजिए सौ रुपए का रिस्क आया, सौ रुपए का टोटल रिस्क आया आपका, तो आपको साढ़े ग्यारह रुपए आपके जेब में होना चाहिए, तब आप जाके सौ रुपए का लोन कर सकेंगे उस उस हेड में।
इसीलिए देखिएगा कि जो गवर्नमेंट गारंटी होते हैं उनको ज़्यादा लोन करते हो आप लोग, पीएमईजीपी हो गया, सीजीटीएमएससी हो गया, क्यों? इनके लिए कैपिटल रखने की जरूरत नहीं है, क्योंकि गवर्नमेंट ने गारंटी लिया, रिस्क है ही नहीं, ट्वेंटी परसेंट भी रिस्क नहीं है, जीरो रिस्क है। तो जब जीरो रिस्क है तो पूंजी रखने की जरूरत नहीं है, हमारे पास तो लिमिटेड पूंजी है, है ना। तो ये बात होती है सीआरआर का। आशा करता हूँ कि समझ में आया गया होगा। अहो करिए, एक हमारे साथी बड़ा सा क्वेश्चन भेज दिया विपिन कुमार जी, इस क्वेश्चन को नोट करते हैं, हम किसी अलग दिन में एक छोटा सा आपको वीडियो मैसेज के माध्यम से बता दूंगा। हाँ ये देखो, हाँ ये क्या क्वेश्चन बोल रहा है, ए लोन सैंक्शन ऑन पाँच मई दो हज़ार अठारह बारह लाख का लोन सैंक्शन किया है, लेकिन सिक्योरिटी वैल्यू एक लाख है। अगर बारह लाख का लोन है और सिक्योरिटी वैल्यू एक लाख हो गया तो पीए हो सीधे लॉस में चला जाएगा, सीधे लॉस में चला जाएगा, है ना। क्वेश्चन में अगर ये बोल रहा है कि कोई लोन अकाउंट है और उसका सैंक्शन लिमिट बारह लाख है, आउटस्टैंडिंग बारह लाख है, यहाँ पर देखो या तो आउटस्टैंडिंग बारह लाख है और उसका सिक्योरिटी वैल्यू एक लाख है तो सीधे सीधे लॉस में चला जाएगा। लेकिन अगर आउटस्टैंडिंग दिया है चार लाख पच्चीस हजार, चार लाख पच्चीस हजार जैसे पाँच अप्रैल को चार लाख पच्चीस हजार है, तो आप हमेशा याद रखो ऐसे घुमाने के लिए भी करता है। अगर सैंक्शन लिमिट दिया है बारह लाख, सिक्योरिटी एक लाख, लेकिन आउटस्टैंडिंग कितना है, पाँच अप्रैल बाईस को आउटस्टैंडिंग चार लाख पच्चीस हजार और एसेट कैटेगराइज ऑन इकतीस मार्च दो हज़ार तेईस, तो पाँच अप्रैल दो हज़ार बाईस को NPA हुआ, तो एक साल मतलब चार अप्रैल दो हज़ार तेईस तक ये सब स्टैंडर्ड रहेगा, चार अप्रैल दो हज़ार तेईस तक मतलब ये सब स्टैंडर्ड में रहेगा। तो ये सब स्टैंडर्ड में रहेगा, तो ये अगर इसका सब स्टैंडर्ड ये चार लाख का ये दस परसेंट से कम कितना होगा, चालीस, तो ये एक लाख सिक्योरिटी है तो ये सब स्टैंडर्ड में होगा। लेकिन अगर सवाल ऐसा है कि आउटस्टैंडिंग बारह लाख है और जिस समय भी सिक्योरिटी चेक हुआ और अगर एक लाख है, दस परसेंट से कम हो गया तो सीधे लॉस में चला जाता है। लेकिन अगर सवाल को इस तरह से समझ रहे हैं जैसा कि इस क्वेश्चन में है कि बारह लाख का सैंक्शन लिमिट है, ठीक, अभी आउटस्टैंडिंग नहीं बताया, सिक्योरिटी वैल्यू जो है एक लाख है, चलो ठीक, अकाउंट में पाँच अप्रैल 2022 को NPA हो गया, उस समय आउटस्टैंडिंग चार लाख पच्चीस हजार है, सिक्योरिटी एक लाख है, तो सिक्योरिटी जो है आपका ये क्या हो जाएगा, ये दस परसेंट से ज़्यादा और पचास परसेंट से कम है, क्योंकि इसका पचास परसेंट दो है, तो यहाँ पर कौन सा है, सीधे डाउटफुल में चला जाएगा, विदाउट वेटिंग आप पीरियड डाउटफुल एसेट में चला जाएगा। तो डाउटफुल में चला जाएगा तो डाउटफुल वन में जाएगा, तो फिर यहाँ पर सिक्योर्ड पोर्शन का हो जाएगा, तो यहाँ डी ए वन में होगा इस क्वेश्चन के हिसाब से। समझ में आया तो बोलिए याहू, क्योंकि वो पैरामीटर है बहुत सारा है ना, डाउटफुल वन में जाएगा। तो सवाल को समझिए, हालांकि इतना कठिन सवाल नहीं आएगा, जीआईबी सीआईबी के लिए सवाल आएगा, किसी सेशन में रह गया होगा, क्योंकि क्वेश्चंस में एक आध जो एमसीक्यू क्वेश्चन होते हैं उनमें से पाँच परसेंट पाँच परसेंट या छः परसेंट क्वेश्चन को आप इग्नोर करते रहिए। चलिए तो C R A R Baroda UP bank का जो है 11.44 परसेंट है, आपने बहुत नाप तोल के रखा है, साढ़े ग्यारह होना चाहिए कम से कम, इससे थोड़ा ज़्यादा होगा, अगली बार मेहनत करोगे आप, क्योंकि चीज़ों को समझ रहे हैं। चलिए अगला हम बात करते हैं, ये पिछले साल का बिजनेस ये है 31 मार्च 2022 का, जैसे कि हमारे एक साथी ने खुफिया जानकारी दी है, शंकर भगत जी, और उनका नाम ही शंकर है, खुफिया जानकारी दी है तो भरोसा करना पड़ेगा। जय हो भोले शंकर बाबा की। उन्होंने बोला है कि 31 मार्च 2022 का आएगा। तो 31 मार्च 2022 को हमारा जो बिजनेस था पचहत्तर हजार तीन सौ इक्यासी करोड़, अभी है तिरासी हजार करोड़। पिछले साल का जो ग्रोथ था 4.67 परसेंट का, और इस साल का जो ग्रोथ है टेन जो है, इस साल का ग्रोथ है नाइन पॉइंट, आपका इस साल का ग्रोथ है टेन पॉइंट का ग्रोथ है, है ना, टेन परसेंट का ग्रोथ है। टोटल ग्रोथ जो है टेन परसेंट का ग्रोथ है। अब टोटल डिपॉजिट जो है चौवन हजार पाँच सौ अस्सी करोड़ था इकतीस मार्च 2022 को, और अभी जो टोटल डिपॉजिट है वो है उनसठ हजार, मतलब साठ हजार करोड़, जिसमें तो बढ़िया ग्रोथ है आपका, नाइन परसेंट का ग्रोथ इस साल है और फोर परसेंट का ग्रोथ पिछले साल था। तो टोटल एडवांसेस देखिए बीस हजार आठ सौ एक करोड़ मार्च में था, और अभी जो टोटल एडवांसेस है आपका बाईस हजार नौ सौ बाईस करोड़, मतलब तेईस हजार। टोटल प्रॉफिट दो सौ बयालीस करोड़ था पिछले साल, अभी जो टोटल प्रॉफिट है आपका एक सौ सत्रह करोड़, है ना। ग्रॉस NPA जो है अभी आपका ग्रॉस NPA जो है कितना परसेंट है, अभी मैंने आपको बताया ग्रॉस NPA, ग्रॉस NPA जो है अच्छा बोला था आठ परसेंट है ना, seven point five three percent है, seven point five three percent gross NPA है, पिछले साल नाइन पॉइंट सेवन एट था, दस परसेंट को टच कर जाता है तो उसको अच्छा नहीं माना जाता है, सेवन पॉइंट फाइव थ्री है। नेट NPA देखिए बहुत ज़्यादा था सेवन पॉइंट वन एट, अभी फोर पॉइंट जीरो फोर है। तो नेट NPA seven point one eight percent इकतीस मार्च को था, फिगर अच्छा नहीं था, है ना, सिक्स परसेंट से ऊपर हो जाता है तो अच्छा नहीं माना जाता है। तो अभी देखिए four point zero four percent है। अब है C R A R, C R A R eleven point seven one percent था पिछले साल, इस साल eleven point four four percentage है। कैपिटल जो है आपका कम है, तो वो कैपिटल कम किस लिए है बताओ, किस लिए ऐसा हुआ? क्योंकि कैपिटल तो पिछले साल 207 करोड़ था, अभी भी 207 करोड़, लेकिन हुआ क्या, आपने एडवांसेस में अच्छा ग्रोथ कर दिया। क्या कर दिया आपने, एडवांसेस में 15% का ग्रोथ कर दिया। तो एडवांसेस में 15% का ग्रोथ कर दिया मतलब उसमें कुछ रिस्क आ गया, उस रिस्क के लिए कैपिटल आपका कम पड़ गया, क्योंकि एक्सपोजर आपका ज़्यादा हो गया, इसीलिए आपका सी आर ए आर कम हो गया, 11.44% हो गया। क्योंकि एडवांसेस देखिए बीस हजार आठ सौ एक करोड़ था मार्च बाईस में, और अभी कितना है तेईस हजार नौ सौ बाईस करोड़, मतलब पंद्रह परसेंट का ग्रोथ कर दिया। कमाल करते हैं पांडे जी, हैं। तो आप सोचिए इतना बढ़िया आपने ग्रोथ कर दिया।
अब बात करते हैं बिजनेस पर ब्रांच आप Baroda UP bank as on thirty first March twenty three. ये हुई ना कमाल बात। आपका एक ब्रांच जो है, एक ब्रांच जो है वो बयालीस दशमलव एक शून्य करोड़, मतलब बयालीस करोड़ का कारोबार करता है। कमाल करते हो पांडे जी आप तो, हैं? ये तो जबरदस्त है। मतलब आपकी सोचो रूरल ब्रांच है, है ना, उसमें दो एक मैनेजर साहब होते हैं और दूसरे कैशियर साहब होते हैं। कैशियर साहब बड़े बाबू, मैनेजर साहब छोटे बाबू, क्योंकि सभी लोग कैशियर को जानते हैं, क्योंकि ज़्यादातर लोग जो हैं आपको देखे होंगे, आपका साठ हजार करोड़ डिपॉजिट है तो ज़्यादातर लोग वो बड़े बाबू किसको, मतलब बड़े साहब किसको बोलते हैं, कैशियर को बोलते हैं, है ना। और तीसरा स्टाफ सब स्टाफ होता है, है ना, वो एकदम प्रबंधक वही होता है बेचारा, सब सारा चीज प्रबंध करते रहता है, है ना। कब रोटी खाना है, कब चटनी खाना है, कब क्या खाना है, सारा परिश्रम, वो परिश्रम करता रहता है, रिकवरी के लिए भागते रहता है। तो आपका पर ब्रांच बिजनेस बयालीस दशमलव एक शून्य करोड़ है भाई, कमाल करते हो आप, डिफिकल्ट परिस्थिति में इतना जबरदस्त करते हो। आपके लगभग दो हज़ार ब्रांचेज हैं, उन्नीस सौ तिरासी ब्रांचेज हैं। और जो आपके रूरल बैंक में जो कैशियर साहब होते हैं वो सबसे बड़े साहब होते हैं, मैनेजर साहब थोड़े उनसे छोटे साहब होते हैं, क्योंकि उनके पास कम लोग जाते हैं। हम्म, चलिए, क्यों? क्योंकि आपने अपना एसेट देख लिया होगा, बिजनेस फिगर साठ हजार करोड़ तो डिपॉजिट है, तेईस हजार करोड़ तो एडवांसेस है। आप सौ लोगों में से चालीस लोगों को लोन देते हो तो आपके पास ज़्यादा लोग आते हैं, है ना। अब आता है पर एम्प्लॉय बिजनेस। तो पर एम्प्लॉय बिजनेस आपका ग्यारह करोड़ है। देखिए आप अपने आप को कम मत समझना अभिषेक जी, खजांची हैं तो क्या हुआ या मैनेजर हैं तो क्या हुआ, आप ग्यारह करोड़ का कारोबार करते हैं महाराज, इसको बारह कर दो तो और मजा आ जाएगा, है ना। आप सोचो संदीप जी कमाल करते हो, हैं, मैं आ गया हूँ माँ, देखो कितने करोड़ का कारोबार करता हूँ। मतलब मैं मैंने डायलॉग से बता रहा हूँ, आपको अच्छा लगेगा करके, बट हम प्राउड फील होना चाहिए कि as a employee, as a individual employee आप ग्यारह करोड़ का कारोबार करते हैं। मजा लगे क्योंकि आपको बोल देगी आप कुछ नहीं करते हैं, ठीक है। किसी रोज मिला तो तुझे झंझोड़ देंगे, किसी रोज मिला तो तुझे झंझोड़ देंगे, जिस जिस जगह से टूटा है जोड़ देंगे। ला कहाँ कहाँ टूटा है जोड़ देंगे, कहीं सौ रुपये लगा देंगे, कहीं पचास रुपये लगा देंगे, जोड़ देंगे। किसी रोज मिला तो झंझोड़ देंगे, जिस जिस जगह से टूटा है जोड़ देंगे। और सबको पसीने बांटते फिरता रहता है सूरज, साला किसी दिन आया हाथ में तो निचोड़ देंगे, किसी रोज मिला तो झंझोड़ देंगे, जिस जिस जगह से टूटा है जोड़ देंगे। आ जाओ हमारे पास, आपको दिक्कत है बैंक से जोड़ देंगे हम, और आपका आय बढ़ा देंगे, आपको रोजगार दे देंगे, आपको नेट बैंकिंग दे देंगे, आपको अटल पेंशन कर देंगे, जहां जहां से टूटा है मेरे दोस्त सबसे जोड़ देंगे। एक्सीडेंट हुआ है तो क्लेम दिला देंगे, सब कर देंगे। वाह, तो ये जो है आपके लिए बहुत प्राउड है जानने के लिए कि आप एज ए एम्प्लॉय ग्यारह करोड़ का कारोबार करते हैं, दस दशमलव आठ पाँच करोड़ पर एम्प्लॉय बिजनेस। वाह यार, इसके लिए तो पार्टी देना पड़ेगा फौजी जी, है ना। तो फौजी जी को कैंटीन भेज देते हैं सबके लिए। जरा अभी होली दिवाली आ रहे हैं वाला है ना, होली मतलब जो भी अगला जो भी त्योहार आएगा, दिवाली दिवाली जो भी आएगा, तो फिर कैंटीन से सबके लिए पार्टी कराएंगे, क्योंकि जश्न का होना बहुत ज़रूरी है। हम हमारे पास नेगेटिविटी बहुत रहता है, छोटी छोटी खुशियों से हमको अपना हौसला बढ़ाना है, अपने अंदर पॉजिटिव सेल्स पैदा करना होता है, क्योंकि हमको डेली चुनौतियों से लड़ना होता है। आप उदास मत होना, क्योंकि उदास होने से आपकी जो शक्ति है कमज़ोर हो जाती है, तो अपने पॉजिटिव एनर्जी रखना। तो पर एम्प्लॉय बिजनेस आप देखिए ग्यारह करोड़ का कारोबार करते हो। आप कहीं भी जाओगे तो बोलना भैया ऐसा मत समझो, है ना, यूं मुझे बैंक में अकेला देख के तन्हा मत समझना, मैं अपने पीछे बिजनेस का काफिला लिए चलता हूँ, है ना। आ जाओ मेरे पास, आओ बिजनेस का काफिला लिए चलता हूँ, ग्यारह करोड़ का बिजनेस करता हूँ, आ जाओ मेरे पास तो बारह करोड़ हो जाएगा। चलिए अब आते हैं बिजनेस टारगेट तेईस चौबीस। तो बिजनेस टारगेट तेईस चौबीस, अब अब की बार कुल कारोबार एक लाख के पार है। अब की बार मोदी सरकार ये जब ने चेंज कर दिया लग रहा है, है ना। तो अब की बार कुल कारोबार एक लाख के पार, ये आपका टैगलाइन है बिजनेस टारगेट के लिए, मतलब एक लाख से ऊपर ले जाना चाहते हैं। अच्छी बात है, क्योंकि लक्ष्य का होना बहुत जरूरी है, बिना लक्ष्य के आपका सब कुछ बेकार है। तो लक्ष्य आपने बनाया है एक लाख के पार, अभी आप हैं तिरासी हजार करोड़ पे, सत्रह हजार करोड़ आपको और चाहिए, सत्रह हजार करोड़, और आपके लिए दो हजार ब्रांचेज हैं और आपके इतने एम्प्लॉय हैं। समझ लो कि आपका दो हजार जो ब्रांचेस हैं, दो हजार मोटा मोटी दो ब्रांच हैं, ब्रांचेस हैं, अगर वो नौ नौ करोड़ का बिजनेस कर देते हैं तो आपका आपका एक लाख से पार चला जाएगा, और इतना तो आप आसानी से कर सकते हैं। तो आ, ये बिजनेस टारगेट है। <clears throat> ओके, ब्रांचेस के लिए मेरे को दिखा नहीं आपके बैलेंस, अभी भी जो ऑडिटेड आपका जो बैलेंस शीट आया पूरा कंप्लीट पीपीटी नहीं आया है, जो जहां पर ऑडिटर ने साइन किया है वो वाला है, तो फिर भी मैंने कोशिश किया है थोड़ा ब्रांचेस का आप देख लीजिएगा। अब रही बात कैपिटल, जो पूछा जाता है, ये कैपिटल की बात मैंने पहले भी बता दिया था। कैपिटल आपके बैंक का इकतीस मार्च 2023 को दो सौ सात दशमलव आठ पाँच करोड़ है। ये जानना इसलिए जरूरी है क्योंकि कैपिटल क्या होता है, मालिकों द्वारा बिजनेस करने के लिए लगाई गई पूंजी या बिजनेस से कमाया गया प्रॉफिट जो बिजनेस में लगाया गया हो उसको बोलते हैं कैपिटल। क्या बोलते हैं कैपिटल? किसी भी व्यवसाय को चलाने के लिए मालिकों के द्वारा लगाया गया पूंजी। तो मालिक कौन है हमारा? सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और आपका स्पॉन्सर बैंक। तो ये मालिक हैं, ये मालिकों ने पूंजी लगाया दो सौ सात दशमलव आठ पाँच करोड़ का। तो मालिकों द्वारा लगाया गया पूंजी या बिजनेस से कमाया गया प्रॉफिट बिजनेस में लगा दिया गया हो तो उसको बोलते हैं कैपिटल। तो यहाँ पर देखिए दो सौ सात दशमलव आठ पाँच करोड़ है। तो इसको अगर देखेंगे तो सेंट्रल गवर्नमेंट का इसमें कितना करोड़ होगा? सौ करोड़ होगा, क्योंकि फिफ्टी परसेंट होता है। फिर आपके जो स्पॉन्सर बैंक का वो पैंतीस परसेंट होगा, है ना, तो लगभग सत्तर करोड़। तो सौ और सत्तर एक सौ एक सौ सत्तर हो गया, तीस करोड़ जो होगा आपका आपका स्टेट गवर्नमेंट का होगा। अगर ऐसा मोटा मोटी देखें तो, अगर ये भी याद रहेगा तो आप, आप ऐसे कागज में वहां पर निकाल लोगे। हालांकि अलग नहीं पूछता है, प्राय मैक्सिमम टाइम में उनका रेशियो पूछता है promotion exam में, इनका रेशियो क्या है सेंट्रल गवर्नमेंट, स्टेट गवर्नमेंट और आपका स्पॉन्सर बैंक में। तो अब रेशियो तो आपको याद हो गया, लेकिन डायरेक्ट क्वेश्चन पूछता है बैंक का कैपिटल कितना था इकतीस मार्च को, तो दो सौ सात करोड़ का है। बैंक का प्रॉफिट कितना था, एक सौ सत्रह करोड़। बैंक का बिजनेस कितना है, तिरासी हजार करोड़। बैंक का डिपॉजिट कितना है, साठ हजार करोड़। बैंक का एडवांसेस कितना है, तेईस हजार नौ सौ बाईस करोड़। बैंक का सीडी रेशियो कितना है, चालीस परसेंट। बैंक का कासा परसेंटेज कितना है, सेवेंटी वन परसेंट। बैंक का प्रॉफिट कितना है, एक सौ सत्रह करोड़। बैंक का NPA कितना है, gross NPA seven point five three percent. Bank का नेट NPA कितना है, बैंक का नेट NPA है फोर पॉइंट जीरो फोर। बैंक का सीआरआर कितना है, eleven point four four percent. पर ब्रांच बिजनेस कितना है, forty two crore. पर एम्प्लॉय बिजनेस कितना है, ten point eight five crore, eleven point. सब तो याद ही हो गया आपको, वाह महाराज कमाल हो गया आप तो, हैं। एक ये मैं आपको ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा, contingent liability of Baroda UP bank. Contingent liability of Baroda UP bank, ये आपको जो है एक मुझे हिंट आ रहा है कि ये सवाल आता है, आ सकता है आपके लिए, क्योंकि अभी हाल ही में पिछले साल भी जैसे बाईस तेईस की बात करें, इनमें भी कई बैंकों का कंटिजेंट लायबिलिटी पूछा गया। कंटिजेंट लायबिलिटी एक ऐसी लायबिलिटी है जो पैदा हो भी सकती है या पैदा नहीं भी हो सकता है। कोई साथी जरा टाइप करके बता दीजिए। बैंक जो है दो तरह के बिजनेस करते हैं, एक तो फंड बेस्ड लोन करते हैं, एक नॉन फंड बेस्ड लोन करते हैं। फंड बेस्ड लोन में क्या होता है, बैंक तुरंत हितग्राही को पैसा दे देते हैं जिसको बारोवर कहते हैं, तो बैंक का फंड तुरंत लग गया। एक नॉन फंड बेस्ड कारोबार होता है जिसमें हम कागज में वायदा करते हैं, कागज में वचन पत्र वायदा देते हैं, गारंटी लेते हैं कि ए ग्राहक सामने वाले के साथ व्यापार कर ले, अगर तुमको कुछ दिक्कत होगा तो मैं पैसा दे दूंगा। इसको बोलते हैं कंटिजेंट लायबिलिटी। अगर हमारा ग्राहक समय पर पैसा दे दिया तो हमें पैसे देने की जरूरत नहीं, हमें सारी खाली कमीशन मिल गया, सर्विस चार्ज मिल गया। लेकिन चूंकि ये हमारी लायबिलिटी हो सकती है, कोई हमसे मांग सकता है, तो इसीलिए कंटिजेंट लायबिलिटी को फुट नोट में रखा जाता है बैलेंस शीट के। इसीलिए वो अपेक्षा रखता है कि आपको ये जानकारी हो कि बैंक की लायबिलिटी पैदा हो सकती है चार सौ तिरासी दशमलव जीरो पाँच करोड़, क्योंकि कल के आपके जो एल सी बी जी ये जो दिए हैं अगर ये पे नहीं हुए तो आपसे मांगा जाएगा, तो आप इनको फटाफट उनको पैसा दोगे, अब फंड बेस हो जाएगा, लोन क्रिएट करके पैसा दे दोगे, फिर वसूली करोगे, क्योंकि आपने उनको लोन सैंक्शन किया है। तो लोन सैंक्शन किया है तो ये भी देखा होगा कि अगर वो पैसा नहीं देगा तो हम इससे कैसे वसूलेंगे, क्योंकि ये पॉलिसी का टर्म है, है ना, ऐसी थोड़ी ना दे दिए भैया किसी को, है। आकांक्षा जी मैनेजर बनी तो कोई आया थोड़ी ना दे दिए, वो तो पूरा ड्यू डिलीजेंस करते हैं, प्रोसेस नोट करते हैं, रिकमेंडेशन करते हैं, फिजिबिलिटी निकालते हैं, उसकी काबिलियत देखते हैं, नेटवर्थ देखते हैं, उसका रिपेमेंट कैपेसिटी देखते हैं, तब जाके हम देते हैं और गिरवी भी रखते हैं।
दो तरह का बैंक गारंटी में जैसे क्या गिरवी रखते हो, पूरा हंड्रेड परसेंट मार्जिन रख दिए, है ना, या पच्चीस परसेंट मार्जिन है तो बचा हुआ हिस्सा के लिए सिक्योरिटी कर दिए। तो कंटिंजेंट लाइबिलिटी आपकी है चार सौ तिरासी दशमलव जीरो पाँच करोड़। ये इसलिए पूछा जाता है कि आपकी भाई ऐसी लाइबिलिटी जो छुपा हुआ लाइबिलिटी अचानक उभर जाएगा वो कितना है, तो इसीलिए आपको इसको याद रखिए। अगला, ये जो साथियों मैंने ये जो फिगर लिया है ये इकतीस मार्च 2022 के स्लाइड में से है, क्योंकि इस साल की स्लाइड आपको मुझे वेबसाइट में दिखी नहीं। तो अगर ब्रांच में कुछ चेंज हुआ है तो आप लोग देख लीजिएगा। हालाँकि ये जो ब्रांच पोजीशन है इकतीस मार्च 2022 का है, बाकी फिगर सब सही है। टोटल ब्रांचेस जो है उन्नीस सौ तिरासी आपका है, जिसमें रूरल ब्रांचेस सबसे ज़्यादा हैं क्योंकि नाम ही ग्रामीण बैंक है। तो उन्नीस सौ तिरासी में से आपकी चौरासी परसेंट रूरल ब्रांच है, सोलह सौ सतहत्तर, सेमी अर्बन एक सौ अस्सी, चौहत्तर अर्बन और मेट्रो बावन। तो ये हमारे फौजी प्रदीप जी बोल रहे हैं सर अब ये तो इतने ही लोगों को ही शहर में काम करने का मौका मिलेगा, तो बाकी तो हम गांव में रहेंगे। हम्म, तो गांव चले हम, जैसे अभी लोग बोल रहे हैं बच्चे स्कूल चले हम, तो हमारे साथी बोलते हैं गांव चले हम, कहाँ जा रहे हो भैया? बैंक है भैया, नौकरी है, जाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ज़्यादातर ब्रांचेस हमारी रूरल में है, तो गांव ही जाना पड़ेगा। <clears throat> चलिए अच्छी बात है, उसको भी अपॉर्चुनिटी बनाइए और गांव को जो है शहर में तब्दील करिए, क्योंकि आपको एक जिम्मेदारी दी गई है, उस गांव के लोगों की आय बढ़ाना है, उस गांव के उस गांव के लोगों को उद्योग धंधों से जोड़ना है, उस गांव के लोगों को लोकल फॉर वोकल करना है, उस गांव के लोगों को जोड़ के आपका बिजनेस एक लाख के पार करना है। तो आपको तो जुड़ना पड़ेगा ना, है ना, उनसे जुड़ना पड़ेगा। चलिए, तो ये टोटल ब्रांचेस है एक हजार नौ सौ तिरासी। अब बात करते हैं आपका प्रधान कार्यालय। ये हुई ना बात, प्रधान कार्यालय से बड़ा डर लगता है जी, कभी भी ट्रांसफर कर सकता है या। तो प्रधान कार्यालय है गोरखपुर, हेड ऑफिस गोरखपुर है, और तीन जो है आपके प्रशासनिक एडमिनिस्ट्रेटिव कार्यालय है रायबरेली, वाराणसी, गोरखपुर, है ना। तो टोटल शाखाएं देखिए, वाराणसी, रायबरेली में पाँच सौ बासठ, वाराणसी में सात सौ ग्यारह और गोरखपुर में सात सौ दस। तो ये टोटल मिला के उन्नीस सौ तिरासी शाखाएं हैं। उन्नीस सौ तिरासी शाखाओं के माध्यम से आप जो है उन्नीस सौ तिरासी शाखाओं के माध्यम से आप लोग शानदार बिजनेस करते हैं। और शानदार बिजनेस करके आप कितना बिजनेस करते हैं, तिरासी हजार चार सौ चौहत्तर करोड़ का बिजनेस करते हैं। और आप जबरदस्त बिजनेस को आगे एक लाख के पार ले जाने के लिए काम करते हैं। तो लगभग अगर एम्प्लॉय की हम बात करें तो सात हजार सात सौ एम्प्लॉय होंगे। आप लोग जरा कोई जानते हैं तो जरा टाइप कर लीजिए कितने एम्प्लॉय होंगे आपके। दो हजार अगर शाखाएं हैं, उन्नीस सौ तिरासी शाखाएं हैं, तो सात हजार के आसपास जो है आपके एम्प्लॉय होंगे। तो उन्नीस सौ तिरासी आपके शाखाओं के माध्यम से पूरा व्यवसाय आपका तिरासी हज़ार चार सौ चौहत्तर करोड़ है, जिसमें से डिपॉजिट उनसठ हज़ार नौ सौ बाईस करोड़ है, एडवांसेस तेईस हज़ार नौ सौ एडवांसेस तेईस हज़ार नौ सौ बाईस करोड़ है। मोटा मोटी तिरासी हज़ार करोड़ बिजनेस है, साठ हज़ार करोड़ डिपॉजिट है, तेईस हज़ार करोड़ जो है एडवांसेस है और एक सौ सत्रह करोड़ का प्रॉफिट है। ये हुई ना शानदार बात। तो ये आपका टोटल आपका जो इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं आपको याद आ गया। अब इनमें से एक दो चीज़ें और आपको लिखना है और नोट करना है। एक दो चीज़ें मुझे अभी यहाँ पता नहीं है क्योंकि मेरे पास फिगर नहीं है, आप लोग अपना खोज के लिख लीजिएगा। तो एक होता है provision coverage ratio. Provision coverage ratio आप नोट कर लीजिएगा आपने देख के कि आपका प्रोविजन कवरेज रेशियो कितना है। ये मिनिमम सेवेंटी होना चाहिए, सेवेंटी से ऊपर है तो अच्छा माना जाएगा, सेवेंटी से कम है तो अच्छा नहीं माना जाएगा। तो प्रोविजन कवरेज रेशियो जो है आप देख लीजिएगा। और जो दूसरा एक महत्वपूर्ण बात है आपका कितने डिस्ट्रिक्ट में आप सर्विस प्रोवाइड कराते हैं, वो जरा टाइप करके आप लोग बता दीजिए जरा, मैं देख नहीं पाया या मुझे मिला नहीं। तो ये कई बार पूछता है कि कितने जिले में आपकी सेवाएं विस्तारित होती हैं। तो ये देखो हमारे होनहार साथी है ना, इकतीस जिलों में शानदार करते हैं। और टोटल एम्प्लॉय भी आप लोग एचआर से पूछ के इकतीस मार्च को टोटल एम्प्लॉय कितना था वो लिख लीजिएगा। तो एक आपका है टोटल इकतीस जिलों में सेवा प्रदान करते हैं, सात हजार सात सौ के आसपास लगभग एम्प्लॉय हैं। तो एक हजार नौ सौ तिरासी शाखाओं के माध्यम से इकतीस जिलों में। और रीजनल ऑफिस कितने हैं आपके? रीजनल ऑफिस आपके और हेड ऑफिस गोरखपुर के माध्यम से आप जो हैं तिरासी हजार चार सौ चौहत्तर करोड़ का बिजनेस करते हैं, जिसमें साठ हजार करोड़ डिपॉजिट है, तेईस हजार करोड़ जो है एडवांसेस है, एक सौ सतारह करोड़ का प्रॉफिट है। शानदार कासा का आपका अनुभव है, एक seventy one point one zero percent का, सेवेंटी वन से ज़्यादा है आपका। तो देखो आप लोगों का बिजनेस फिगर देख के मुझे ना फार्म हाउस में पार्टी करना पड़ा है। आपका बिजनेस पढ़ाने से पहले मैं अनुभव कर लिया कि देखो वाह मजा आ गया। तो ये फार्म हाउस में बेहतरीन पार्टी की है। क्यों? क्योंकि इतना अच्छा खुशी की बात है, इतना अच्छा आप काम करते हैं। ये बन रहा है पनीर पकौड़ा, छल छन रहा है, और ये बना है चावल और कुछ बिरयानी और कुछ चटनी वटनी, ऐसा कुछ ऐसा बन रहा है, है ना। तो आ, ये शानदार है, जीवन बड़ा अद्भुत है, इसे जीना चाहिए। और अगर सफलता पानी है तो आपको अपमान का कड़वा घूंट पीना चाहिए। पीजिए, लोग कह रहे हैं सही है, लेकिन आगे सीखते जाइए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि एक दिन में सफलता मिल जाएगी, लेकिन आप लगातार पढ़ते रहेंगे, सीखते रहेंगे तो सफलता जरूर मिलेगी। कुछ साथी देखता हूँ व्हाट्सएप ग्रुप में नेगेटिविटी बहुत सारा क्या क्या लिखते रहते हैं, आपने जाना ही नहीं है, कुछ भी लिखते रहते हैं, उतना समय आप पढ़ने में लगा देते तो और मजा आता। तो ऐसे साथियों को हौसला देता हूँ कि आप लोग अपने लॉगिन सेक्शन में जाइए, बैंकिंग के एक एक चीज़ों को पढ़िए। एक हज़ार से ज़्यादा वीडियो हैं मेरे, जितने साल से पढ़ाया हूँ, कॉन्सेप्चुअल वीडियो हैं, आप उनको देखेंगे तो आपका फंडामेंटल क्लियर हो जाएगा। तो ये आज का सेशन रहा।
आशा करता हूँ कि 2022 भी याद हो गया होगा, 2023 भी याद हो गया होगा, तो आप शानदार तरीके से सफल होंगे। फिर जैसा पार्टी हमने आपके मार्च तेईस के लिए ले चुके हैं, वैसा आगे के लिए भी आप हमेशा तैयार रहेंगे, क्योंकि ज़िंदगी उत्सव है और इसे शानदार तरीके से मनाना चाहिए। और अगर उत्सव में कुछ कमी है तो हम फौजी प्रदीप जी को बुला लेंगे बनारस में और बढ़िया भोले बाबा के दर्शन करेंगे, फिर भोले बाबा से शक्ति मांगेंगे। अगर हमारे में कुछ कमी है ना तो मांगो ना उससे, जो परम पिता परमेश्वर उससे मांगो, है ना। मांगो उससे जो दे खुशी से। क्या मांगो उससे जो मांगे किसी से? मांगो ना भैया, परवरदिगार से मांगो, उससे मांगो, भगवान से, हर हर महादेव से मांगो, जोर से चिल्लाओ, ए भगवान मुझे शक्ति दे, मुझे सफलता दे, मुझे इतना साहस दे कि मैं मैनेजर बन जाऊं, चीफ मैनेजर बन जाऊं, मैं एजीएम बन जाऊं, मैं आपका सब चीज बन जाऊं। मांगो। तो एक बात याद रखिए, मांगो उससे जो दे खुशी से। क्या मांगो उससे जो मांगे किसी से? पड़ोसी से मांग के क्या करोगे? वो ग्रुप में लिखता रहता है कोई और उसका जवाब देता रहता है कोई, वही जो किसी और से मांग रहा है वही आपको दे रहा है, है ना। तो आप लोग के लिए डाउट सेशन भी रखूंगा, कॉन्सेप्चुअल वीडियो पढ़िए, एक आप लोगों के लिए जो लेटेस्ट वीडियो है जरूर पढ़िएगा, सारे अपडेट्स हैं, जैसे जो भी रिवाइज होता है अपडेट हैं। थोड़ा सर्च करने में, देखने में थोड़ा कठिनाई होता होगा, मैं मानता हूँ, क्योंकि हम लोग जो हैं इस तरह से टेक टेक्नो सेवी नहीं हैं कई साथी, क्योंकि रूरल में मैनुअली ज़्यादा काम होता है टेक्नो सेवी में, इसलिए Mobile app में थोड़ा दिक्कत होता होगा। जैसे टेस्ट पोर्टल है उसमें फिफ्टी परसेंट अपडेट हो गया है, फिफ्टी परसेंट बचा है, आने वाले एक दो दिन में अपडेट हो जाएगा। तो चलिए इसी तरह से आप यकीन मानिए, मैं बोल रहा हूँ, मेरे शब्दों पे भरोसा करिए, आपका जन्म सफलता पाने के लिए हुआ है, आपका जन्म जो है वो हर खुशी पाने के लिए रखा है। ये प्रकृति आपकी है, ये सारा धन दौलत आपका है, ये प्रत्येक संसाधन आपका है, आपको उसके योग्य बनना है, सब चीज मिल जाएगा। आप उसके योग्य बनिए, सब मिल जाएगा, मजबूत मजबूती के साथ मिलेगा, साहसी तौर पे मिलेगा और आनंद तरीके से मिलेगा। बस अपने आप को जो है आप तैयार रखिए और दुखी मत होइए, उत्साह के साथ रहिए, थोड़ा ललक रहे सीखने की, जैसे कि आज जुड़ गए वह इस तरह से रखिए। और कभी ना आगे पीछे होता है तो उसमें निराश होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि निराशा हमारे जीवन में डिलीट कर दीजिए। No never no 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 जहाँ रहता है ना सब डिलीट कर दीजिए, और जहाँ हाँ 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 यस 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 है तो उसको कैप्चर कर लीजिए। चलिए, तो कोई साथी बात करना चाहता है तो स्वागत है, नहीं तो फिर हम लोग आज का सेशन जो है यहीं समाप्त करेंगे। और फिर उसके बाद अभी तो लगातार आपके सेशन हो गए हैं, सारे पॉलिसीज पढ़ाए जाएंगे, कुछ कठिन कठिन चीज़ें मैं पढ़ाऊंगा, कुछ छोटे छोटे सरल चीज़ें हमारे साथी पढ़ाएंगे। रेगुलर क्लास होगी इंटरनल, हर दिन कम से कम एक क्लास तो रेगुलर होगी। उसके बाद जो है आ, और दो क्लास भी हो सकती है, लेकिन रेगुलर क्लासेस आपकी होगी। फौजी प्रदीप जी स्वागत है, हैं ओके।
हेलो।
अ, नम- नमस्कार सर जी, आप अपने बारे में थोड़ा बताएंगे क्या, जिससे मोटिवेट हो, आपने कहाँ से शुरुआत किया, थोड़ा सा बैकग्राउंड, क्योंकि हम नए नए जुड़े हैं, पता नहीं है।
क्या न पूछो न पूछो। हाँ बताइए बताइए, अपने बारे में बताओगे आप कि मुझसे पूछ रहे हैं?
नहीं, आप अपने बारे में बताइए सर। आप हमारे प्रेरणा के स्रोत हैं।
ओ महाराज। हाँ, मैं तो जो रहता है ना, पानी जो रहता है ना, समंदर का नीला पानी, एकदम फट्टी क्लियर, वैसा ही हूँ। मैं सच सुबह से लेके शाम तक तो बताते रहता हूँ, मैं यहाँ खाना खाने जा रहा हूँ, यहाँ जा रहा हूँ, वहाँ जा रहा हूँ, ऐसा कर रहा हूँ, सब बताता हूँ। तो मैं पानी की तरह क्लियर हूँ। न गुल नगमा हूँ न पर्दा साज, न गुल नगमा हूँ न पर्दा साज, मैं तो हूँ अपनी शिकस्त की आवाज, और मेरा है एक जबरदस्त अंदाज।
Banking कैरियर में जानना चाहते थे सर आपके।
आप सभी को शानदार कर पाऊँ इसके लिए करता रहता हूँ आप सभी का आगाज, और आप सभी को देते रहता हूँ एक बेहतरीन आवाज, ताकि आप भी उस सफलता पर कर पाए राज, और आप भी आनंद ले सकें उस मधुरम संगीत का साज। तो यही है मेरे जीवन का राज, यही है मेरे जीवन का राज। वाह, ये हुई ना बात।
हाँ नमस्कार सर, नितिन कुमार बात कर रहे थे।
नितिन कुमार जी बताइए, है ना।
हाँ सर, ये इंटरनल सर्कुलर हो रहे हैं ना, तो सर ये अगर इसके मॉक टेस्ट बैंक वाइज अगर हो जाए, जैसे BUPB के।
मिलेगा मिलेगा, मॉक टेस्ट भी बन रहा है, मॉक टेस्ट भी बन रहा है। पहले ना थ्योरेटिकल पढ़ लीजिए, एक एक थ्योरेटिकल हम पढ़ा देंगे, और कुछ कुछ पॉलिसी मैं पढ़ाऊंगा, जैसे एचआर पॉलिसी में पढ़ाऊंगा, है ना, मैसेज पॉलिसी में पढ़ाऊंगा, क्रेडिट पॉलिसी में पढ़ाऊंगा, जो customer service कमिट पॉलिसी में पढ़ाऊंगा।
जी। जी जी। जी।
तो ये कुछ चीज़ें जो है अच्छे अच्छे पॉलिसी में पढ़ाऊंगा। इंटरनल ऑडिट पॉलिसी तो पढ़ा चुका हूँ, हम्म? तो आप जो है साथ में बने रहिए।
जी।
बस ये मान के चलिए कि जो समय आपके पास मिलता है आप जरूर लॉगिन करके पढ़ लीजिए, और जो चाहिए होगा वो आकांक्षा जी की तरह व्हाट्सएप में चैट कर दीजिए। फिर जब कोई साथी ऐसे कुछ चाहिए रहता है व्हाट्सअप करता है तो मैं सभी को दे देता हूँ, है ना, व्हाट्सअप करिए।
Thank you, thank you sir.
But मैं जैसे ग्रुप में इतने सारे सवाल पूछते हैं तो समय मेरे पास रहता नहीं, मैं बहुत बिजी रहता हूँ, लेकिन साथ ही साथ मैं बहुत बी इजी भी रहता हूँ। मैं बिजी रहता हूँ लेकिन मैं बी इजी भी रहता हूँ, ये फौजी प्रदीप जी की तरह से, है ना, है ना प्रदीप जी। वाह, अच्छा मिला कि नहीं आपको?
सर।
सर मैं आकांक्षा बोल रही हूँ।
अच्छा आकांक्षा जी बताइए, क्या आप सीखने मिला आज के सेशन में से?
सर बिल्कुल सर, बिल्कुल। मैं वेट कर रही थी इस सेशन का, इस वजह से मैंने उसको रिव्यू नहीं किया था।
ओके
जब वो ऑडिटेड बैलेंस शीट आई थी तो मैंने उसको ध्यान नहीं दिया था, मैंने सोचा सर तो पढ़ाएंगे।
जी, तो कोई नया सीखने मिला अपने बैंक के बारे में आपको आज के सेशन में कुछ नया जो आप सीखने मिला, क्या था वो?
हाँ सर, ये पूछना था कि हाँ जी बिल्कुल सर। सर पूरा मैंने बैलेंस शीट ही देखी ही नहीं थी कि मैं आपके भरोसे थी कि आप तो उसको पक्का है पढ़ाएंगे, इसलिए मैंने उसको इस बार चेक नहीं किया था।
हाँ, अब तो याद ही हो गया होगा आपको।
जी बिल्कुल याद हो गया सर।
तिरासी हजार करोड़ का बिजनेस है, साठ हजार करोड़ का डिपॉजिट है, तेईस हजार करोड़ का लोन है, सत्रह करोड़ का प्रॉफिट है, इकहत्तर परसेंट का कासा है, चालीस।
जी। जी तेईस हजार करोड़ का। जी एक सौ सत्रह। जी। Seven point five three percent N gross NPA, four point zero four percent net NPA, eleven point double four percent CRAR.
हम्म वाह,
सर सर हरियाणा ग्रामीण बैंक का जो थर्टी क्वेश्चन और था वो नहीं रिकॉर्ड किया।
कल करेंगे, कल करेंगे पवन जी, कल करेंगे और कल
जी जी सर ठीक ओके।
सर मेरे को ये पूछना था कि अमृतसर ने Recovery पॉलिसी पे दो क्लासेस ली थी पर उसके बाद वो कंटिन्यू नहीं हुआ।
क्वेश्चन मैं करा दूंगा। हम्म, हाँ हाँ, उसके बाद अ, सर्व हरियाणा ग्रामीण बैंक का Examination आ गया था तो हमने उसको रोक के रखा है, अभी करेंगे वो Recovery पॉलिसी भी करेंगे, ओटीएस पॉलिसी भी करेंगे और आपके छोटे छोटे सारे स्कीम्स हैं जो करेंगे, आप निश्चिंत रहिए। बस आपने धैर्य रखना है, चीज़ों को पंचसूत्र का पालन करना है, पढ़ना, लिखना, समझना, दोहराना, अभ्यास करना। मॉक टेस्ट भी बना रहे हैं, आपको सारा चीज़ें मिलेगा, ठीक है। तो सफलता का एहसास रखिए और सोचिए कि मैं सफलता पाने के लिए पैदा हुई हूँ, पैदा हुआ हूँ।
Okay sir, thank you.
भगवान से शक्ति मांगिए, पॉजिटिव अफर्मेशन रखिए, अपने आप को खुशनुमा इंसान समझिए कि अपॉर्चुनिटी मिला है और कुछ बेहतर काम करने के लिए कुबेर भगवान का एक साथी की तरह आप जो है समाज कल्याण के काम में लगे हैं। उसके लिए आपको ज़रूरत है अच्छी जानकारी रखने के लिए। अच्छी जानकारी रखेंगे तो आप सही तरीके से ये काम को निभा पाएंगे, स्वस्थ Banking, प्रतिस्पर्धा Banking और आनंददायक Banking कर पाएंगे और खुशी के गीत गाते रहेंगे। तो आप सभी के अच्छे कार्य निष्पादन, बेहतर स्वास्थ्य, शानदार सफलता की कामना करते हुए आपसे मैं विदा लेता हूँ। लेकिन ये रात जो है ना, आप देखिए दो तरह के माइंड होता है, एक कॉन्शियस माइंड होता है, एक सबकॉन्शियस माइंड होता है। आपको सबकॉन्शियस माइंड से दोस्ती करनी है, पार्टनरशिप करिए। सबकॉन्शियस माइंड क्या किया है अभी पूरे इस सेशन में मैं सबकॉन्शियस माइंड तक पहुंचा दिया हूँ फिगर आपको, अब आप उसको नहीं भूल सकते महाराज। सबकॉन्शियस माइंड तक पहुंचा दिया हूँ, सेवन लेयर होते हैं उसको पहुंचाने के लिए। तो सेवन भले एक घंटा लगा, डेढ़ घंटा लगा, कोई बात नहीं, आप तो भोले बाबा बन के बैठ गए हमारे सामने, है ना। हम, हम आपका दर्शन कर लिए, अहोभाग्य हो गया, तो आपसे एनर्जी मुझे भी मिली। लेकिन सबकॉन्शियस माइंड तक पहुंच गया तो आप बिजनेस फिगर क्या रात के मतलब घुप अंधेरे में भी कोई पूछेगा तो आप सट से बता देंगे, जैसे अभी आकांक्षा जी ने बताया। ठीक उसी तरह और भी पॉलिसीज को मैं, अ, सरल तरीके से पढ़ाऊंगा। दूसरे साथियों का जो सेशन होता है उसको भी धैर्यपूर्वक देखिए। उसका वजह बस एक ही है, वो, वो जितने भी साथी पढ़ाते हैं, एक तो अनुराग जी और ये अमृत विज साहब को छोड़ के वो नॉन बैंकर हैं, लेकिन मेरे कहने पर आपके साथ आ जाते हैं। कारण क्या है, उनका Banking से रिलेटेड कोई सवाल पूछोगे तो जवाब नहीं दे पाएंगे वो, क्योंकि वो नॉन Banking फील्ड से है ना, वो तो नॉन Banking फील्ड से हैं, जवाब नहीं दे पाएंगे। लेकिन वो ला, लाते इसलिए हमारे, हमारे सामने, आपको अभ्यास करना है ना, वो अभ्यास करने के लिए स्क्रीन पर, अदरवाइज तो आप के पास समय कम रहता है, तो स्क्रीन पर मैं आपको वो हिप्नोटिज्म करना चाहता हूँ कि उतनी देर आप स्क्रीन पर रहो, सीखते रहो, सवाल आ रहा है, सबकॉन्शियस माइंड काम करेगा, ठीक है।
चालीस क्वेश्चन में से पाँच क्वेश्चन गलत हो जाएगा, इग्नोर करिए। अच्छा जो पैंतीस सीख पाए उसको ठीक करिए या नोट कर लीजिए। जैसे आज किसी साथी ने सवाल पूछा, कोई गलती हुआ होगा तो मैं अभी ठीक कर दिया NPA वाला, तो फंडामेंटल क्लियरिटी हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए आप उत्सव मनाते रहिए, मैं आपका साथ देने के लिए हमेशा तैयार हूँ। आपसे विदा लेता हूँ, एक शानदार रात्रि आपको दिया हूँ। सबकॉन्शियस माइंड को प्रार्थना कीजिए और उससे दोस्ती करिए, उसको बोलिए कि ए माइंड मैं सो रहा हूँ, मेरे लिए तुम पढ़ते रहना, क्योंकि वो सोता नहीं है, वो जगता रहता है। तो इसी तरह से दोस्ती करिए और आप सभी को शुभ रात्रि। Thank you so much, good night, bye bye.